हेलो एवरीवन, वड़क्कम, सत श्री अकाल, welcome to Magnet Brains. मैं हूं अदिति शाह और आज के लेक्चर में हम class 11th accounts का चैप्टर नंबर 9 कवर कर रहे हैं, जिसका नाम है लेजर्स। ठीक है, तो बच्चों अभी तक आप लोगों ने पूरे बेसिक थ्योरी कॉन्सेप्ट समझ लिए, आपने अकाउंटिंग इक्वेशन, हम लोग L H S equal to R H S कैसे करते हैं, ठीक है, assets equal to liabilities plus capital क्यों होता है, ये सब आपने समझ लिया। फिर आपने जर्नल एंट्रीज पास करना सीखी प्रीवियस चैप्टर में कि हर घटना के घटने पर, हर ट्रांजैक्शन के होने पर क्या एंट्री पास होगी। ठीक है, और अब हमारा अगला प्रोसेस है लेजर्स। ठीक है, तो ये हमारा चैप्टर नंबर 9 है, ठीक है, जिसका नाम है लेजर्स। चलिए तो आगे बढ़ते हैं और जरा समझते हैं अब लेजर्स कैसे बनाते हैं, क्या होता है, ये सब समझने के पहले, ये सब आप करने के पहले समझ समझो उससे पहले मैं आपको एक चीज़ बता दूं सिंपल सी। आपको याद होगा हमने सबसे स्टार्टिंग वाला चैप्टर इंट्रोडक्शन टू अकाउंटिंग में एक कोड याद किया था। क्या था वो कोड? बहुत सिंपल सा था, I am Ranchhod Das Chachar, Shimla आया चतुर। मैंने आपको तब भी कहा था कि ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये हमारा पूरा प्रोसीजर है अकाउंटिंग का। ठीक है, इसी प्रोसेस में हमारी पूरी अकाउंटिंग होती है। ठीक है, अब आपको याद होगा आई से क्या था कि हम आइडेंटिफाई करेंगे ट्रांजैक्शंस को। ठीक है, एम से क्या था कि हम मेजर करेंगे कि वो मॉनेटरी टर्म्स में उन ट्रांजैक्शन को मेजर कर सकते हैं कि नहीं। ठीक है, फिर आर में आपने ये भी कर लिया, अब कोई घटना घटी सपोज करो, ठीक है, कोई भी घटना घटी बिजनेस, अब आपको देखना है कि वो बिजनेस से रिलेटेड है तो आप आइडेंटिफाई करोगे, ठीक है, कि बिजनेस से रिलेटेड है। फिर आप उसको मेजरमेंट में देखोगे कि वो मॉनेटरी टर्म्स में उसको हम मेजर कर सकते हैं कि नहीं, उसको हम पैसों के टर्म्स में मेजर कर सकते हैं कि नहीं। जब हमारा ये सेटिस्फाई हो जाता था बी प्लस एम, उसके बाद बच्चों हम आते थे किस पे, रिकॉर्डिंग पे। ठीक है, उसमें हम क्या करते थे, हम जर्नल बनाते हैं जिसमें हम पूरा रिकॉर्ड करते हैं सारी एंट्रीज। ठीक है, ये हमने प्रीवियस चैप्टर में देख ली। तो अभी तक आप लोग समझ गए कि आपने यहां तक समझ लिया। अब जब क्लासिफाई करते हैं बच्चों, सी फॉर क्लासिफिकेशन था, इसमें हम लोग क्या बनाते थे, लेजर्स। ठीक है, और फिर जब समराइज करते थे तब हम बनाते थे क्या, ट्रायल बैलेंस प्रॉफिट एंड लॉस और बैलेंस शीट। और उसके बाद इन सारे रिपोर्ट कार्ड हमारा निकल जाता था, उसको हम एनालाइज करते थे और उसके बाद यूजर्स को कम्युनिकेट करते थे। ये आपको याद आ रहा है? बिल्कुल, बहुत बढ़िया। तो अब बच्चों आप लोगों ने देख लिया कि आपने जर्नल तक तो सीख लिया, रिकॉर्डिंग ऑफ ट्रांजैक्शंस तक आपने सीख लिया। अब ये जो चैप्टर है आपको सिखाएगा क्या? क्लासिफिकेशन, ठीक है, क्लासिफाई करना सिखाएगा और आपको लेजर Accounts बनाना सिखाएगा। और हम एंड एंड में ये ट्रायल बैलेंस बनाना भी सीखेंगे, ठीक है, क्लियर है इतना? चलो, तो इतना आपको ये प्रोसेस याद आ गया। अब आपको पता चल गया कि आप I M R C C पे आप पहुंच चुके हो, ठीक है। इसके बाद आप थोड़े दिनों बाद जब और हम आगे बढ़ेंगे जैसे जैसे, फिर आप समराइज वाले चीजों पे पहुंच जाओगे और आप लोग फाइनल Accounts वगैरह पढ़ोगे, ठीक है। तो चलिए अब हम लोग ये क्लासिफिकेशन दैट इज हम लेजर अकाउंट बनाना सीखेंगे, लेकिन उसके पहले जरा एक छोटा सा कॉन्सेप्ट हम और समझ लें, वो भी हम पहले डिस्कस कर चुके हैं लेकिन एक बार हम और समझ लेते हैं। तो बच्चों क्या होता है, ये हमारा एक सपोज करो एक बॉक्स है, ठीक है, एक ये हमारा बॉक्स है जिसमें अलग-अलग कलर की बॉल्स भरी हुई हैं, कुछ ब्लू कलर की हैं, कुछ रेड कलर की हैं, ठीक है, कुछ हमारी ग्रीन कलर की हो गई और कुछ हमारी पिंक कलर की हो गई, ठीक है। तो बच्चों ये बॉक्स और कुछ नहीं बल्कि क्या है आपका पता है, ये है आपका जर्नल। मैम ये जर्नल कैसे हुआ, अब आप लोग मुझसे पूछोगे। तो अब आप एक चीज सिंपल सी समझो, अलग-अलग भिन्न-भिन्न प्रकार के अलग-अलग टाइप्स ऑफ ट्रांजैक्शंस होते हैं बिजनेस में, ठीक है। उन सारे ट्रांजैक्शंस को हम क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर में रिकॉर्ड करते चले जाते हैं। तो जर्नल में बेसिकली सारे ही ट्रांजैक्शंस आते हैं, पूरी खिचड़ी बनी हुई रहती है, अलग-अलग सारे ट्रांजैक्शंस जिस जिस सीक्वेंस में वो घटना घटी है उस सीक्वेंस में हम जर्नल एंट्री पास कर देते हैं। तो उसमें सारे रंग बिरंगे अलग-अलग टाइप के हमारे ट्रांजैक्शंस हैं, जैसे यहाँ पे रंग बिरंगी बॉल्स हैं, ठीक है। अब लेजर वाले प्रोसेस में आप क्या करने वाले हो ये देखो, पहले हमेशा लेजर बनाने के पहले आपका क्या बनेगा, पहले पूरी जर्नल एंट्री पास होंगी, ठीक है। अब जब पूरी जर्नल आपकी प्रिपेयर हो जाएगी उसके बाद आपकी पोस्टिंग होती है जर्नल एंट्री को पास करने के बाद। अब आप क्या करोगे देखो, अब आप जो ब्लू वाला डब्बा है तो सारी ब्लू बॉल्स को आप एक साथ कर दोगे, ठीक है, सारी रेड बॉल्स को आप एक साथ कर दोगे सारी ग्रीन बॉल्स को आप एक साथ कर दोगे और सारी पिंक बॉल्स को आप एक साथ कर दोगे। तो ये क्या किया आपने, आपका जो एक बॉक्स है जहां पे पूरा मिक्सचर है सारी अलग-अलग कलर ऑफ बॉल्स का, आप उनका पर्टिकुलर कलर उठा के उनके एक एक पर्टिकुलर डब्बे में, ब्लू बॉल्स को ब्लू वाले डब्बे में, रेड बॉल्स को रेड के डब्बे में, ग्रीन सारी बॉल्स उठा के ग्रीन वाले डब्बे में और पिंक वाली बॉल्स उठा के पिंक वाले डब्बे में डाल रहे हो। और इस प्रोसेस को हम क्या बोलेंगे, ये जो प्रोसेस आपने किया, ये प्रोसेस इन मिक्स, मिक्सचर से आपको सेपरेट सेपरेट अलग-अलग डब्बों में डालना, इसको हम बोलते हैं बच्चों क्लासिफिकेशन करना। ठीक है, आप क्लासिफाई कर रहे हो कि सारी ब्लू बॉल्स एक डब्बे में रहेंगी, सारी रेड बॉल्स रेड वाले डब्बे में रहेंगी, सारी ग्रीन ग्रीन में और सारी पिंक पिंक में। तो ये तो आपने देख लिया कि ये जर्नल एंट्री, ये जर्नल हो गई आपकी, ठीक है, ये जर्नल बुक। ये क्या हो गए, ये आपके सारे लेजर Accounts हो गए बच्चों, ठीक है, ये सारे आपके हो गए ledger Accounts, ठीक है। तो रेड, रेड बॉल का रेड अकाउंट, ब्लू बॉल्स का ब्लू अकाउंट, ग्रीन बॉल्स का ग्रीन अकाउंट और पिंक बॉल का पिंक अकाउंट। आया समझ में? सिमिलरली हमारे जो जितने सारे ट्रांजैक्शंस होंगे जर्नल में, हर ट्रांजैक्शन का आप पर्टिकुलर एक एक अकाउंट बनाते जाओगे और परचेज वाले सारे परचेज के अकाउंट में डाल दोगे, कैश के ट्रांजैक्शन सारे कैश वाले लेजर में डाल दोगे, ठीक है। और जैसे आपने कैपिटल के जो ट्रांजैक्शन कैपिटल से रिलेटेड है वो कैपिटल अकाउंट में डाल दोगे। इस तरीके से आप पूरे जर्नल एंट्री में से क्लासिफाई करते हुए लेजर्स में पोस्टिंग करोगे। क्लियर है इतना? ठीक है, तो ये अब आपको समझ में आ गया क्या कर रहे हैं हम, जर्नल के सारे ट्रांजैक्शंस उठा के उनके पर्टिकुलर पर्टिकुलर अकाउंट में डाल रहे हैं और उनको, उन अकाउंट को हम बोल रहे हैं क्या, लेजर अकाउंट। ठीक है, इतना आ गया समझ में, वेरी गुड। चलो अब जरा देख ले कि ये अकाउंट का फॉर्मेट क्या होता है। जर्नल का फॉर्मेट हम देख चुके हैं, अगर आपको याद होगा हमने अकाउंट का फॉर्मेट भी डिस्कस किया है अकाउंटिंग प्रोसीजर्स वाले चैप्टर में, लेकिन फिर भी हम एक बार और रिवाइज कर लेते हैं। तो हमने बच्चों देखा था कि हमारा जो अकाउंट है वो हमेशा टी फॉर्म में होता है। देखो ये आपको दिखेगा, ये आपका पूरा ये टी बन गया है, ठीक है, ऐसा पूरा ये टी बन गया है। तो ये आपका टी फॉर्मेट में रहेगा, तो टी के इस साइड लेफ्ट साइड हो जाएगा और ये राइट साइड हो जाएगा, ठीक है। और लेफ्ट साइड को हम क्या बोलते हैं, डेबिट साइड, और राइट साइड को हम क्या बोलते हैं, क्रेडिट साइड।
ठीक है। और हर साइड पे चार चार कॉलम बनेंगे। क्या बनेंगे? Date, particulars, journal folio, amount. ठीक है, लेफ्ट साइड में यहाँ पे date, particular, journal folio, amount. Clear है? डेबिट को आप कैसे सिग्निफाई करोगे? ऊपर लिख दोगे डीआर लेफ्ट हैंड साइड के एक्सट्रीम लेफ्ट कॉर्नर में, और राइट हैंड साइड के एक्सट्रीम राइट कॉर्नर में आप लिख दोगे क्रेडिट की जगह का abbreviation that is called CR. ठीक है, क्लियर हुआ? तो अब आपको अकाउंट बनाना आ गया, ठीक है, कि आपको ये फॉर्मेट में, टी फॉर्मेट में बनाना है, ये सारे कॉलम्स बनेंगे, ठीक है, और डेबिट और क्रेडिट लिखोगे। ये आपका अकाउंट का फॉर्मेट रहेगा जो आप लेजर अकाउंट बनाओगे। क्लियर है इतना? ठीक है। अब डेट में क्या लिखोगे? जिस घटना पे आपने डेट पे वो ट्रांजैक्शन हुआ है, ठीक है, वो डेट लिखोगे। पर्टिकुलर जो भी अकाउंट हमारा आएगा, ठीक है, हेड, हेड ऑफ अकाउंट इसमें आएगा। फिर जर्नल फोलियो में, जर्नल फोलियो वैसे का, आपके काम का उतना नहीं है, बट जो नंबर पे वो एंट्री हुई है वो हम नंबर यहाँ सिग्निफाई कर देते हैं जर्नल में, जहाँ पे वो एंट्री हुई है पर्टिकुलर, और अमाउंट में जो अमाउंट है। ठीक है, क्लियर है इतना? तो ये आपका अकाउंट का पूरा फॉर्मेट हो गया। चलो, तो अब हम जरा आगे बढ़ते हैं और कुछ एग्जाम्पल्स देख लेते हैं कि अब हम जर्नल से लेजर में कैसे पोस्टिंग कर रहे हैं। ठीक, तो अब जैसे पहला हम लोग ट्रांजैक्शन ले लेते हैं, हम पहला ट्रांजैक्शन लिख लेते हैं क्या, cash of rupees 1 lakh introduced as capital. ठीक है, तो ये हमारा पहला ट्रांजैक्शन हो गया। और एक और ट्रांजैक्शन ले लेते हैं क्या, परचेज्ड गुड्स रुपीज 10,000। ठीक है, अभी हम ज़्यादा कॉम्प्लेक्स नहीं कर रहे हैं क्योंकि हम लोग Illustrations भी डिस्कस करेंगे, तो उसमें हम लोग पूरा बहुत सारे अलग-अलग टाइप के ट्रांजैक्शंस करेंगे और बहुत सारे लेजर Accounts बनाएंगे। अभी सिर्फ आप एक ओवरव्यू जान लो लेजर का कॉन्सेप्ट क्या है। ठीक है, तो आपकी सपोज सिर्फ ये दो जर्नल दो ट्रांजैक्शंस हुए हैं, ठीक है, अब दोनों की अपन जर्नल एंट्री पास कर लेते हैं। ठीक, इसका क्या हो जाएगा बच्चों, कैश आया तो क्या हो जाएगा, cash account debit to capital account. ठीक है, कितना हो गया, रुपीज 1 लाख।
और यहाँ पे क्या हो जाएगा आपका परचेज गुड्स रुपीज टेन थाउजेंड, मतलब कैश में खरीदे, कुछ लिखा नहीं है तो, तो purchases account debit to cash account, ठीक है, कितना हो गया ये टेन थाउजेंड। ठीक है बच्चों, तो ये दो ट्रांजैक्शंस थे और ये दो जर्नल एंट्री हमने अब पास कर ली। इसको अब लेजर में कैसे पोस्टिंग होगी ये देखो आप, ठीक है। तो सबसे पहले हम पहली एंट्री देखते हैं, क्या बोल रहा है, cash account debit to capital account. अब यहाँ पे जरा बताओ कि कितने अकाउंट्स हैं, दो अकाउंट्स हैं, कैश अकाउंट भी है और कैपिटल अकाउंट भी है, ठीक है। तो दोनों के अलग-अलग डब्बे बनेंगे, अलग-अलग अकाउंट बनेंगे, क्योंकि अलग-अलग टाइप की बॉल्स हैं। कैश अकाउंट अलग कलर की बॉल है और कैपिटल अकाउंट अलग टाइप की बॉल है, ठीक है। वो पहला कॉन्सेप्ट जो है उसी से, उसी के हिसाब से समझो, देखो आपको कितना आसान लगेगा। चलो तो सबसे पहला हम बना लेते हैं कैश अकाउंट। हम अभी वो उतना डिटेल्ड नहीं बना रहे हैं, वो हमने क्योंकि फॉर्मेट में देख लिया है। अभी आप बस बेसिक सा स्ट्रक्चर बना देते हैं, ठीक है। ये हमारा डेबिट साइड हो गया, ये हमारा क्रेडिट साइड हो गया और ये हमारा बन गया कैश अकाउंट, ठीक है। यहाँ पे हमारा अमाउंट आ जाएगा और यहाँ पे हमारा पर्टिकुलर्स आ जाएंगे। अब इसके बाद कौन सा अकाउंट बनेगा हमारा, इसके बाद बनेगा हमारा कैपिटल अकाउंट, ठीक है। चलो कैपिटल अकाउंट को हम ज़रा अलग कलर से बना लेते हैं ताकि आपको डिफ्रेंशिएट करने में आसानी हो। ये आपने टी बनाया, ठीक है, ये आपका डेबिट साइड हो गया, ये आपका क्रेडिट साइड हो गया। देखो अभी आप क्या कर रहे हो, ये आपने जर्नल एंट्री में सारे एक साथ करें, लेकिन अब आप उन अलग-अलग कलर की बॉल्स को उनके अलग-अलग पर्टिकुलर डब्बे में डालने वाले हो, उनके अकाउंट में डालने वाले हो। ये आपका हो जाएगा, ठीक है, ये आपका बन गया हमारा कैपिटल अकाउंट। अब यहाँ पे देखो सेकेंड एंट्री में क्या है, परचेजेस टू कैश। तो कैश का तो हम डब्बा बना चुके हैं, कैश का अकाउंट बना चुके हैं, अब हमको परचेजेस वाला अकाउंट हमारा बचा हुआ है, ठीक है। चलो तो इसको भी बना लेते हैं, इसको भी अलग कलर से बनाते हैं।
ये हमारा डेबिट साइड हो गया, ये हमारा क्रेडिट साइड हो गया, ये हमारा परचेज अकाउंट हो गया, ठीक है। और ये हमारा पर्टिकुलर्स अमाउंट, पर्टिकुलर्स अमाउंट, ठीक है। अब ध्यान से देख लो आप क्या किया है हमने, ये दोनों एंट्रीज के जो अलग-अलग अकाउंट बनने चाहिए वो हमने ये लेजर Accounts बना दिए, ठीक है। एग्जाम में आपको इतना शॉर्ट में नहीं बनाना है, आपको कौन सा वाला फॉर्मेट बनाना है जो हमने ये सीखा है, ठीक है। इतना डिटेल्ड आपका अकाउंट बनेगा, भले जर्नल फोलियो की जरूरत नहीं पड़ेगी, लेकिन ये तीन कॉलम होने चाहिए, डेट, पर्टिकुलर और अमाउंट। चलिए यहाँ पे हमने सिर्फ पर्टिकुलर और अमाउंट लिया हुआ है, ठीक। चलो अब देखें कैसे पोस्टिंग करना है। चलो सबसे पहला क्या बोल रहा है, cash account debit to capital account. मतलब वो क्या बोल रहा है कि कैश अकाउंट को भाई डेबिट करो एक लाख रुपए से, ठीक है। तो चलो हम कैश अकाउंट, कैश अकाउंट के डब्बे पे गए, एक लाख से डेबिट करना है, मतलब डेबिट साइड पे कितना आना चाहिए, एक लाख आना चाहिए, ठीक है। और किसके कारण, किसके कारण डेबिट कर रही हूं मैं कैश अकाउंट को, कैपिटल अकाउंट के कारण। तो यहां पे आप क्या लिख दोगी, यहां पे ये, यही चीज उठा लेंगे हम, लिख देंगे टू कैपिटल अकाउंट। आया समझ में? तो कैश अकाउंट डेबिट करा है हमने, तो डेबिट साइड में कितने से डेबिट किया है, एक लाख से, तो डेबिट साइड में जाके आप एक लाख लिख दोगे। और किसके कारण से डेबिट हुआ है, कैपिटल अकाउंट के, तो आप यहाँ पे लिख दोगे पर्टिकुलर्स में टू कैपिटल अकाउंट, ठीक है। बिल्कुल आराम से समझो, मैं धीरे धीरे इसलिए स्लोली पढ़ा रही हूँ ताकि आपको कोई कंफ्यूजन ना हो, ठीक है। अब आते हैं कैपिटल अकाउंट पे। तो कैपिटल अकाउंट क्या किया है आपने यहाँ पे, कैपिटल अकाउंट को आपने क्या किया है, क्रेडिट, है ना, क्योंकि टू करके जो लिखते हैं हम, कैश अकाउंट डेबिट किया तो टू कैपिटल अकाउंट मतलब ये हमने क्रेडिट किया है, ठीक है। तो अब कैपिटल अकाउंट हमारा क्रेडिट हो रहा है, ठीक है। कितने से क्रेडिट हो रहा है कैपिटल अकाउंट, वन लाख से, तो आप यहाँ पे लिख दो वन लाख। कैपिटल अकाउंट के डब्बे पे आके, अकाउंट पे आके क्रेडिट साइड में लिख दो वन लाख। किसके कारण से हो रहा है कैपिटल अकाउंट हमारा क्रेडिट, कैश के कारण, ठीक है। तो कैश के कारण इफेक्ट आ रहा है कैपिटल में, तो यहाँ पे आप क्या लिख दोगे, By cash account. मैम यहाँ पे टू लिखा है, यहाँ पे बाय। देखो बच्चों, ये एक बहुत सिंपल फॉर्मेट है जो सदियों से चला आ रहा है, एक ट्रेडिशन है जो चला आ रहा है कि हम लेफ्ट साइड में जो भी अकाउंट लिखते हैं उसके आगे टू लिख देते हैं और राइट साइड अगर आप क्रेडिट साइड पे लिखोगे तो बाय करके लिखोगे। तो यहाँ पे कैश अकाउंट में अगर कुछ क्रेडिट साइड पे आएगा तो बाय करके आएगा और डेबिट साइड पे आएगा तो वो टू करके आएगा। आप चाहो तो लिख सकते हो, चाहो तो नहीं भी लिख सकते हो, इतना कोई इंपॉर्टेंट नहीं है, बट ये एक चला आ रहा है, प्रथा चली आ रही है, तो हम उसको उसको उसी हिसाब से लिख रहे हैं, ठीक है। तो ये भी आ गया आपको कैपिटल अकाउंट का। अब नेक्स्ट एंट्री देखो क्या बोल रहे हैं, परचेज अकाउंट को डेबिट कर रहे हैं। चलो भाई, तो अब मतलब हमको परचेज वाले डब्बे पे जाना है। तो परचेज अकाउंट को क्या किया है, डेबिट किया है। तो हम परचेज अकाउंट के डेबिट साइड में चले गए। कितने से डेबिट किया है, दस हजार से, तो दस हजार लिख दो, ठीक है। और किसके कारण से डेबिट हुआ है, कैश के कारण से, तो यहाँ पे आप क्या लिख दोगे, टू कैश अकाउंट, ठीक है। अब परचेजेस का आपने डब्बे में नोट कर लिया। अब कैश अकाउंट क्या हो रहा है, कैश अकाउंट हो रहा है क्रेडिट, तो कैश अकाउंट के आप चले जाओ क्रेडिट साइड में, तो कैश अकाउंट क्रेडिट कितना हो रहा है, टेन थाउजेंड से, तो आप यहाँ पे कर दो टेन थाउजेंड। और किसके कारण हो रहा है, परचेजेस के कारण, तो यहाँ पे क्या लिख दोगे, बाय परचेजेस अकाउंट, ठीक है। क्लियर है इतना? देखो अब यहाँ पे हमने टू करके लिखा लेफ्ट साइड में और यहाँ पे हमको बाय करके लिखना पड़ा, ठीक है। तो इसको नोट कर लो, बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर ये आपने इतना बेसिक समझ लिया ना तो आप फिर आराम से लेजर्स, आपको कोई दिक्कत नहीं होगी इस चैप्टर में। क्लियर है? ठीक है। तो ये हमने अलग अलग डब्बे बना दिए। तो ये हो गई हमारी क्या, लेजर पोस्टिंग। जर्नल में आपने एंट्री रिकॉर्ड करने के बाद उसको आपने पोस्ट किया किसमें, लेजर में। उसके पर्टिकुलर साइड पे अगर कैश डेबिट हो रहा है तो आप डेबिट साइड पे जाके अमाउंट रिकॉर्ड कर रहे हो, ठीक है। और किसके कारण इफेक्ट आ रहा है उस अकाउंट का यहाँ पे नाम लिख रहे हो, ठीक है। और अगर क्रेडिट हो रहा है तो आप क्रेडिट साइड जाके वो अमाउंट क्रेडिट करा है कैश, तो हम क्रेडिट साइड में जाके अमाउंट कर रहे हैं, क्रेडिट कर रहे हैं, और किस अकाउंट के कारण हो रहा है उसको हम यहाँ पे पर्टिकुलर्स के अंडर उस अकाउंट का नाम लिख रहे हैं। इतना सिंपल है, ठीक है। तो अब आपके जितने भी परचेज से रिलेटेड जितनी भी जर्नल एंट्री में वो सारे यहाँ रिकॉर्ड हो जाएंगे, सारे कैपिटल से रिलेटेड जो आपके ट्रांजैक्शन है वो यहाँ रिकॉर्ड हो जाएंगे, ठीक है। तो क्या होगा इसमें, आसानी क्या होती है, जैसे आपको सिर्फ कैपिटल से रिलेटेड ट्रांजैक्शंस देखने हैं तो आपको बैठ के जर्नल में ढूंढना नहीं है कि अच्छा कैपिटल की एंट्री कहाँ कहाँ हुई है। आप जाओगे सीधे लेजर पे और लेजर अकाउंट को देखोगे, अच्छा अच्छा ठीक है, इतना पैसा आया, इतना पैसा गया और ये हिसाब किताब है, ठीक है। आपको परचेजेस देखना है तो कितने परचेजेस हुए तो आप सीधे परचेज अकाउंट पे जाओ, सारे परचेजेस आपको एक साथ मिल जाएंगे।
ठीक है, समझ में आए? चलो, तो ये आपके अकाउंट हो गए। लेकिन आप कुछ देख पा रहे हो क्या कि मैंने इनको नीचे अधूरा छोड़ा हुआ है। मैंने इनको अधूरा क्यों छोड़ा है? क्योंकि आपको ये चीज़ याद होगी, हमारा अकाउंट हमेशा बराबर आना चाहिए। हमारा तराजू के जो पहलू है L H S equal to R H S, debit के बराबर क्रेडिट आना चाहिए। ठीक है, तो आपने ये चीज़ सीखी थी जब हमने अकाउंट का फॉर्मेट पढ़ा था। बच्चों, जब हमने अकाउंट का फॉर्मेट पढ़ा था तब आप लोगों ने एक चीज़ सीखी थी क्या, कि अकाउंट को बैलेंस कैसे करते हैं। ठीक है, तराजू को आप बैलेंस कैसे करोगे, तो आपको याद आ रहा होगा हमने इस तरीके से कुछ पढ़ा था। ठीक है, क्या था वो कि ये आपका तराजू है, ठीक है, एक साइड भारी है और एक साइड हल्का है। ठीक है, हमारा ये वाला साइड भारी है और ये हल्का है। अब अगर आपको इसको बराबर करना है तो क्या करोगे आप, यहाँ पे वेट डालोगे ताकि ये दोनों बराबर आ जाए। ठीक है, तो अब यहाँ पे क्या डालोगे, कुछ बैलेंस वेट जो होगा वो डालोगे, तो ये तराजू क्या हो जाएगा, बराबर। बस यही हमको क्या करते हैं, हम Balancing an Account में करते हैं। क्या करते हैं, देखो अगर आपके अकाउंट का, जैसे अभी आपने कैश अकाउंट बनाया, ठीक है, ये कैश अकाउंट बनाया आपने, इसका डेबिट साइड है और इसका ये क्रेडिट साइड है। अगर आपके अकाउंट का डेबिट साइड बड़ा है, ठीक है, क्रेडिट साइड से, ठीक है, तो आप क्या करोगे, यहां पर बचा हुआ फिगर डालोगे और उसको अपन क्या बोलेंगे, डेबिट बैलेंस। ठीक है, फिर क्रेडिट बैलेंस में क्या होता है, अगर आपका क्रेडिट साइड बड़ा है डेबिट साइड से, तो आप बैलेंस कहाँ डालोगे, यहां पर डालोगे, क्योंकि आपका क्रेडिट साइड भारी है तो आपको यहाँ पे डेबिट साइड में थोड़ा और अमाउंट डालना पड़ेगा, तब जाके ये नीचे जाके टोटल बराबर आएगा। ठीक है, और यहाँ पे जो आप लिखोगे वो क्या हो रहा है, क्रेडिट साइड के भारी होने के कारण यहाँ बैलेंस डाल रहे हैं, इसलिए उसको हम बोलेंगे कौन सा, क्रेडिट बैलेंस। ठीक है, तो डेबिट साइड अगर भारी है तो आपका निकलेगा क्या, जो बैलेंस आप बैलेंस आउट करोगे अकाउंट को, वो आपका डेबिट बैलेंस होगा। अगर क्रेडिट साइड भारी है, क्रेडिट साइड इज ग्रेटर, ठीक है, तो आपका जो बैलेंस आएगा वो आएगा क्रेडिट बैलेंस। ठीक है, समझ में आया? तो ये अब देखो जरा यहां पर आप इसी चीज में, इसी चीज में देखो अब हम क्या करने वाले हैं। यही आपने अकाउंट तो बना दिया, आपने सारे ये अमाउंट ये सब आपने लेजर पोस्टिंग कर दी, जर्नल एंट्रीज जो थी आपने उनकी पोस्टिंग कर दी लेजर में, लेकिन अब अकाउंट को क्लोज कैसे करना है ये आप देख लो। ठीक है, अकाउंट को बैलेंस कैसे करना है। चलो अब एक एक करके एक एक अकाउंट लेते हैं और उसको बैलेंस करते जाते हैं। ये समझ लो अलग अलग तराजू है, इनको आपको बस बैलेंस करना है। क्या हो रहा है देखो, अब कैश अकाउंट में डेबिट साइड कितना आ रहा है, 1 लाख आ रहा है। क्रेडिट साइड कितना आ रहा है, 10,000 आ रहा है। मतलब क्या भारी है, कौन सा साइड भारी है, डेबिट साइड भारी है। मतलब आपको तराजू को, अगर आपको क्रेडिट साइड पे थोड़ा वजन डालना पड़ेगा, बैलेंस डालना पड़ेगा ताकि आपका दोनों बराबर आए, ठीक है। तो कितना आपको लाना है, 1 लाख लाना है, ठीक है, क्योंकि जो बड़ा अमाउंट है उसी का हम टोटल लेते हैं। अब हम ये अकाउंट क्लोज कर रहे हैं, ठीक है। तो आपने यहाँ लिख लिख लिया 1 लाख, ठीक है। तो अब यहाँ पर, यहाँ पर बच्चों हम कितना अमाउंट डालें कि हमारा ये 1 लाख हो जाए, ये 10,000 ही है, ठीक है। तो मतलब हमको 90,000 डालना पड़ेगा, ठीक है। तो आप क्या लिखोगे, देखो बैलेंस के लिए आप क्या लिखते हो, इसको हम जरा अलग कलर से लिखते हैं ताकि आपको अलग से दिखे वो हाईलाइट होके। By balance CD carry down, मतलब ये वाला बैलेंस हम आगे के लिए कैरी डाउन कर रहे हैं, ठीक है। ये एक तरीके से क्लोजिंग बैलेंस आ गया, ठीक है। तो अब आप इसको लॉजिकली भी समझो कि हमारा 1 लाख रुपए हम कैश लेके आए कैपिटल, एज कैपिटल, तो कैश 1 लाख रुपए आया, ठीक है, और 10,000 रुपए गुड्स खरीदने में चला गया। तो अब कैश कितना बचा, 90,000 बचा हाथ में। तो बस ये 90,000 जो है आपका ये बैलेंस आ गया, ठीक है। और ये कौन सा बैलेंस होगा बच्चों, ये वाला कौन सा बैलेंस होगा, क्रेडिट साइड पे लिखा है, तो किसको बैलेंस करने के लिए, डेबिट भारी था इसलिए क्रेडिट साइड लिखना पड़ा, इसलिए ये क्या हो जाएगा डेबिट बैलेंस, क्योंकि यहाँ पे debit is greater than credit, ठीक है। और जब, जब debit is greater than credit तो जो बैलेंस आएगा वो मेरा डेबिट बैलेंस आएगा, ठीक है। चलो वेरी नाइस। अब क्रेडिट इस पे आ जाते हैं, कैपिटल पे आ जाते हैं। अब कैपिटल अकाउंट का देखो जरा क्या चल रहा है हिसाब किताब। यहाँ पे मेरा क्रेडिट साइड 1 लाख है और डेबिट साइड तो कुछ है ही नहीं भाई, ठीक है। तो मतलब अब अगर मुझे, मुझे अगर इसको क्लोज करना है अकाउंट को, ठीक है, इस अकाउंट को मैं क्लोज कर रही हूँ, तो मेरा टोटल तो क्या आएगा, 1 लाख आएगा दोनों साइड, जो बड़ा फिगर होता है उसी को हम लेते हैं। अब अगर आपको क्रेडिट साइड में आपका पूरा वेट है, तराजू आपका ऐसा है, तो आपको डेबिट साइड में अब यहाँ पे अमाउंट डालना पड़ेगा। कितना डालना पड़ेगा, पूरा पूरा 1 लाख डालना पड़ेगा बैलेंस, ठीक है। तो आप 1 लाख लिख दोगे यहाँ, और ये क्या हो जाएगा, टू बैलेंस कैरी डाउन, ठीक है, आया समझ में? तो यहाँ पे बच्चों क्या हो रहा है, यहाँ पे आपका credit side is greater than debit side, तो इसीलिए जो ये बैलेंस है आपका ये कौन सा हो गया, ये आपका हो गया क्रेडिट बैलेंस। क्लियर हुआ? तो यहाँ पे भी आपने तराजू जो है बराबर कर दिया, या आपने अकाउंट क्लोज कर दिया। अब परचेज अकाउंट को भी बैलेंस कर लें जरा। परचेज अकाउंट में क्या हो रहा है बच्चों, डेबिट साइड में दस हजार, क्रेडिट साइड में कुछ नहीं, तो यहाँ पे भी debit is greater than credit, ठीक है। तो यहाँ पे हम इसको क्लोज करें और जरा टोटल लिख लें हम दस हजार, ठीक है। अब यहाँ पे हमें कितना डालना पड़ेगा कि हमारा तराजू बराबर हो जाए, दस हजार, तो हम यहाँ पे क्या डाल देंगे, बाय बैलेंस कैरी डाउन, कितना, दस हजार। और यहाँ पर भी आप देखो, देखो ये आपका बाय बैलेंस यहाँ पे दस हजार आ गया। यहाँ पर क्या हो रहा है बच्चों, यहाँ पर आपका debit balance is greater than credit balance, तो ये आपका, ये जो बैलेंस आपने दस हजार डाला ये आपका कौन सा हो जाएगा, डेबिट बैलेंस। आया समझ में? इस तरीके से आप अपने सारे अकाउंट्स को क्लोज करोगे उनको बैलेंस करके, ठीक है, समझ में आया? तो इससे डिसाइड हो जाएगा कि अब उनका कितना, जो उनका जो बचा हुआ बैलेंस है, ठीक है, वो डेबिट है या क्रेडिट है। तो कैश अकाउंट का आपने देखा कि डेबिट बैलेंस हुआ नब्बे हजार का। कैपिटल अकाउंट का आपने क्या देखा कि हमारा क्रेडिट बैलेंस हुआ एक लाख का, क्योंकि क्रेडिट साइड बड़ा था। परचेज में डेबिट साइड बड़ा है इसलिए हमारा डेबिट बैलेंस कितना आ गया, दस हजार का। इस तरीके से आपके ये तीनों तराजू जो हैं ये बराबर हो गए। क्लियर है? ठीक है। तो ये एक आपको एक बेसिक ओवरव्यू मिल गया किसका, लेजर अकाउंट का, ठीक है बच्चों। और उसको बैलेंस कैसे करते हैं ये भी आपने देख लिया। तो लेजर का कॉन्सेप्ट यही है। अब इसको इलस्ट्रेशन समझते समझते हम लोग और डिटेल में डिस्कस करेंगे, बट आपको एक ओवरव्यू अगर कॉन्सेप्ट जानना है तो यही जो हमने डिस्कस किया ये कॉन्सेप्ट था, ठीक है। अब लेजर से ट्रायल बैलेंस भी प्रिपेयर करते हैं, वो हम लोग इस चैप्टर के एंड में जाके सीखेंगे। बहुत सिंपल है, बहुत ही ईजी है, ठीक है। तो अभी आप लोग अच्छे से, आई होप आपको अच्छे से समझ में आ गया है सारे कॉन्सेप्ट जो हमने डिस्कस किए हैं। कोई भी डाउट हो नीचे लिख दो कमेंट सेक्शन में, हम लोग अलग से डाउट सेशन ले लेंगे, ठीक है। पूरा लेजर का कॉन्सेप्ट समझ लिया कि लेजर पोस्टिंग का ओवरव्यू कैसा होता है, जर्नल एंट्री में हम पास करते हैं, उसके बाद कैसे पोस्टिंग होती है लेजर में, उसके बाद अकाउंट को कैसे बैलेंस करते हैं। अगर आप लोगों ने वो वीडियो नहीं देखा है तो प्लीज़ आप जाके पहले वो वीडियो देखिए, उसके बाद इस वीडियो को कंटिन्यू कीजिए, ठीक है। तो बच्चों चलिए अब इस वीडियो में हम स्टार्ट कर रहे हैं Illustrations ledger के, ठीक है। तो अब आपको और ज़्यादा वैरायटी ऑफ एंट्रीज मिलेंगी और खूब सारे ledgers आपको बनाने के लिए देखने मिलेंगे और कैसे उसमें पोस्टिंग हो गया आप वो भी देखोगे, ठीक है। पहला वाला इलस्ट्रेशन जो है वो बहुत ही सिंपल है।
देख लेते हैं क्या बोल रहा है। Pass the opening entry on 1st April 2020 on the basis of the following information taken from the books of Raman. Also post the opening entry. तो बच्चों हमें इन ये सारी चीज़ें दी हुई हैं और हमें फर्स्ट अप्रैल 2020 को एक ओपनिंग जर्नल एंट्री हमने सीखा था, ओपनिंग जर्नल एंट्री कैसे पास करते हैं, वो पास करनी है और उसके बाद उनका उनके वेरियस अकाउंट में लेजर में पोस्ट करना है। ठीक है, चलिए तो अब एक चीज़ समझो क्या कि जब आपका सपोज ये ईयर एंड हुआ थर्टी फर्स्ट मार्च, ठीक है, अब आप जब एक तारीख को आपका नया साल स्टार्ट होता है एक चार, ठीक है, एक अप्रैल से आपका नया साल स्टार्ट होता है, तो जो थर्टी फर्स्ट मार्च के ईयर एंड पे आपके जो बैलेंसेस हैं उनको आप कैरी फॉरवर्ड करोगे, ठीक है, कहाँ पे, अगले साल में। तो कितना कैश आपका बचा रह गया पिछले साल वो अगले साल में आप उसको इंट्रोड्यूस करोगे, कितना आपका स्टॉक रह गया क्लोजिंग स्टॉक वो आप अगले साल में लेके आओगे, कितने डेटर्स थे कितने क्रेडिटर्स थे, ठीक है, तो ये सारी चीज़ों की आप एक ओपनिंग एंट्री पास करोगे। तो सबसे पहले तो वो देख लेते हैं ओपनिंग एंट्री कैसे होगी। अब आपको पता है एक चीज़ बहुत सिंपल सी, क्या कि भाई हमारे जो असेट्स हैं उनका होता है डेबिट बैलेंस, ठीक है, और जो हमारी लाइबिलिटीज है या कैपिटल है उनका होता है क्या, क्रेडिट बैलेंस। ठीक है, तो बस अब इसमें से पहचानो कौन कौन से असेट्स हैं हमारे, कौन कौन सा डेबिट साइड में आएगा और हमारी कौन कौन सी लाइबिलिटीज हैं, कौन क्या क्रेडिट साइड में आएगा। ठीक है, तो वो चीज़ों को डेबिट करेंगे और लाइबिलिटीज जो होंगी उनको क्रेडिट करेंगे। चलिए, तो cash in hand, cash in hand क्या है हमारा, असेट है। तो अब आपकी एंट्री देखते जाओ आप, देखो आपको कैसा है ये in the books of Raman journal, ये आपको इस तरीके से पूरा फॉर्मेट बनाना है। ठीक है, date, particulars, ledger folio, debit और क्रेडिट, ये आप देख चुके हो जर्नल का फॉर्मेट। इसके बाद आप डेट क्या डालोगे, अप्रैल वन, क्योंकि नए नए साल की शुरुआत हो रही है। ठीक है, पहला पहला दिन है आज। चलिए, तो कैश अकाउंट को डेबिट आपने कितने से किया बच्चों, बीस हजार से। ठीक है, अब देखो आगे फिर क्या है, सन्ड्री डेटर्स सिक्सटी थाउजेंड, तो आप सन्ड्री डेटर्स अकाउंट डेबिट किया आपने, डेटर भी आपका असेट होता है साठ हजार से। फिर क्या है आपका स्टॉक ऑफ गुड्स, तो गुड्स भी आपका असेट है, उतने बेचने बेचने बचे हैं हमारे, तो स्टॉक अकाउंट डेबिट चालीस हजार रुपये।
प्लांट, ठीक है, तो हमारे पास जो भी प्लांट मशीनरी टाइप का है कितना है, तो वो भी हमारा असेट है, प्लांट अकाउंट डेबिट कितना, फिफ्टी थाउजेंड। फिर नेक्स्ट क्या है, land and building, land and building भी हमारा असेट है, तो वो उसको भी हम क्या करेंगे, debit, land and building account debit एक लाख, ठीक है। अब क्रेडिट क्या करोगे, सन्ड्री क्रेडिटर्स क्या है आपका, बोझ है सर पे, लाइबिलिटी है, और लाइबिलिटी को हम क्या करते हैं, क्रेडिट। तो आप टू सन्ड्री क्रेडिटर्स अकाउंट करोगे कितना बच्चों, एक लाख। क्लियर है इतना? लेकिन ट्विस्ट ऑफ द स्टोरी क्या है, ट्विस्ट ऑफ द स्टोरी ये है कि आपका ट्विस्ट ऑफ द स्टोरी ये है बच्चों, आपको ये पता है इक्वेशन एक क्या, कि असेट्स के बराबर होता है क्या, लायबिलिटीज प्लस कैपिटल, ठीक है। अब आपका असेट साइड का टोटल देखो जरा यहाँ पे क्या आ रहा है, एक लाख ये हो गया, ये दो लाख हो गया, दो लाख पचास हजार, दो लाख सत्तर हजार, ठीक है। तो असेट्स आ रहा है बच्चों आपका कितना, टू लाख सेवेंटी थाउजेंड। तो बैलेंस शीट का असेट साइड आपका है दो लाख सत्तर हजार का, लेकिन लायबिलिटी अभी आपकी सिर्फ सन्ड्री क्रेडिटर्स थी कितना, एक लाख, एक लाख। तो बच्चों अब आपको पता है कि कैपिटल आपका कितना आ जाएगा, कैपिटल आपका हो जाएगा एक लाख सत्तर हजार। तभी तो हमारी बैलेंस शीट टैली होगी, क्योंकि आपको पता है हम जब बैलेंस शीट बनाते हैं, ये हमारी बैलेंस शीट होती है, तो यहाँ पे हम असेट्स लेते हैं, यहाँ पे हम लाइबिलिटीज लेते हैं, तो यहाँ पे हम पहले कैपिटल लिखते हैं, फिर सारी लाइबिलिटीज लिखते हैं, और असेट्स में हमारे सारे असेट्स आते हैं, और फिर हमारा टोटल होता है, ठीक है। तभी हम असेट्स के बराबर लाइबिलिटी प्लस कैपिटल बोलते हैं, ठीक है। तो इसीलिए आपका जब कैपिटल, जब आपको असेट्स का टोटल पता है, आपको लाइबिलिटीज पता है, तो अब आपको कैपिटल भी निकालना पड़ेगा जो आपका बैलेंसिंग फिगर आएगा। आपने इस इक्वेशन से क्या निकाल लिया, कैपिटल आपका एक लाख सत्तर हजार। तो आपकी यहाँ पर भी एंट्री क्या होगी बच्चों, to capital account, capital account is a credit balance, ठीक है, क्रेडिट करते हैं हम तो वन लाख सेवेंटी थाउजेंड से। क्लियर है? तो अब देखो आपका डेबिट साइड का टोटल कितना आ रहा है, टू लाख सेवेंटी थाउजेंड, और क्रेडिट साइड का टोटल कितना आ रहा है, टू लाख सेवेंटी थाउजेंड। हमेशा हर जर्नल एंट्री में डेबिट साइड और क्रेडिट साइड बराबर आना चाहिए, ठीक है, तभी इवेंचुअली जब आपकी जाके बैलेंस शीट बनेगी तो सब चीज़ें बराबर आएंगी। क्लियर है इतना? ठीक है, तो ये आपकी ओपनिंग एंट्री आपने पास कर दी। अब इस एंट्री को देख के ज़रा मुझे बताओ कि कौन-कौन से लेजर अकाउंट बनेंगे। कैश अकाउंट, हाँ भाई एक कैश अकाउंट का लेजर अकाउंट बनेगा, सन्ड्री डेटर्स का एक लेजर अकाउंट बनेगा, स्टॉक का एक लेजर अकाउंट बनेगा, प्लांट का एक लेजर अकाउंट बनेगा, लैंड एंड बिल्डिंग का एक बनेगा, सन्ड्री क्रेडिटर्स का बनेगा और कैपिटल का बनेगा। मतलब टोटल कितने, one two three four five six seven, सात लेजर अकाउंट बनेंगे।
ठीक है, क्लियर है इतना? और अभी कोई ट्रांजैक्शन हुआ नहीं है, आपको सिर्फ क्या करना है, ये बैलेंस आपको लेकर आना है। बच्चों एक चीज छोटी सी और मेरी ध्यान रख लो, मैं आपको रिव्यू करवा देती हूँ। क्या हमने एक चीज देखी थी, जब हम सपोज कोई भी अकाउंट बना रहे हैं, जैसे कैश अकाउंट बनाया, ठीक है, तो यहाँ पर हम डेबिट की एंट्रीज करी, यहाँ पे हम क्रेडिट की एंट्रीज करी, ठीक है। अब जैसे इसका हमने बैलेंस, क्लोजिंग बैलेंस निकाला, तो हम क्या लिखते थे, बाय बैलेंस सी डी, ठीक है, मतलब बाय बैलेंस कैरी डाउन, उसको हम कैरी डाउन कर रहे हैं। लेकिन हमारे कैश अकाउंट में सपोज हमारा ये एक साल की एंट्रीज यहाँ खत्म हो गई, अब हम फर्स्ट अप्रैल को नए साल की एंट्री कर रहे हैं, ठीक है। तो ये बाय बैलेंस जो कैरी डाउन है, अब बच्चों इसी से ये हमारा जो क्लोजिंग बैलेंस था, अब ये मेरा क्या बन जाएगा एक अप्रैल को ओपनिंग बैलेंस। तो बच्चों यही चीज क्या हो जाएगी अब मेरी, to balance BD, to balance brought down. आया समझ में? एक बार फिर से देख लो ताकि आपको कंफ्यूजन ना हो। देखो कैश अकाउंट, तो बच्चों अब एक चीज समझने की कोशिश करो कि मेरा जब कैश अकाउंट बना है, यहाँ पे आप थोड़ा बड़े बड़े में आप समझ लो तो आपको समझ में आ जाएगा, ठीक है। तो ये मेरा कैश अकाउंट था पिछले साल का, तो ये थर्टी फर्स्ट मार्च को, थर्टी फर्स्ट मार्च को जब मैं अपना बैलेंसिंग करूंगी Accounts की, ठीक है, तो मैं यहाँ पे क्या आ जाएगा बच्चों मेरा बाय बैलेंस सी डी, सपोज कितना आया, जैसे यहाँ पे बीस हजार ले लिया हमने, है ना। तो बच्चों इकतीस मार्च को मेरा क्या आया, बाय बैलेंस कैरी डाउन, उसको हम कैरी डाउन कर रहे हैं अगले साल के लिए, ठीक है। अब जब हमारा ये अकाउंट यहाँ क्लोज हो गया, फिर जब हमारी अब एक अप्रैल आएगी, ठीक है, तो बच्चों ये जो हमारा कौन सा क्लोजिंग बैलेंस जो ये था, ये क्या था, डेबिट बैलेंस था। तो इसीलिए इसको जब हम कैरी फॉरवर्ड करेंगे अगले साल में, तो इसको हम डेबिट साइड पे क्या लिख देंगे, टू बैलेंस बी डी, मतलब यहाँ सी डी लिखते हैं, यहाँ पे बी डी, यहाँ पे कैरी डाउन कर रहे हैं, उसको नीचे भेज रहे हैं, और यहाँ पे उसको हम ब्रॉड डाउन कर रहे हैं, उसको हम लेके आ रहे हैं अगले साल में, ठीक है। तो टू बैलेंस बी डी कितने से हो जाएगा आपका, बीस हजार से। यही किया है बच्चों यहाँ पे हम लोगों ने। हमारा इकतीस मार्च को जो भी बैलेंस था, ठीक है, वो हमको दिया हुआ था, ये हमें पूरा ओपनिंग एंट्रीज करनी है तो हमें दे दिया था बीस हज़ार रुपये हमारा बैलेंस है, क्लोजिंग बैलेंस। तो इसको जब आप एंट्री करोगे बच्चों तो क्या होता है, कैश का आपका डेबिट करते हो, देखो तो कैश में आप कैश को आपने डेबिट किया कितने से, बीस हज़ार से, तो आपने डेबिट साइड पे कितना लिख दिया, बीस हज़ार। और ये क्या है, ये बैलेंस है जो आप लेकर आए हो, ब्रॉट डाउन किया है आपने, तो इसलिए आप यहाँ पे क्या लिख दोगे, to balance B D April one. ठीक है, समझ में आ गया? बस अब आपको सारे देखना आगे के कितने आसान लगेंगे। चलो अगला क्या है, सन्ड्री डेटर्स का अकाउंट बनाएंगे। ये भी डेबिट हो रहा है तो डेबिट साइड में लिख दो साठ हज़ार, ये हमारा सन्ड्री डेटर्स का अकाउंट हो गया, डेबिट साइड में लिख दिया साठ हज़ार। ठीक है, और क्या हो जाएगा, अप्रैल वन को टू बैलेंस ब्रॉट डाउन। ठीक है, जब थर्टी फर्स्ट मार्च को लिखेंगे तो लिखेंगे कैरी डाउन, ठीक है, क्योंकि हम कैरी उसको कैरी डाउन करेंगे। और जब फर्स्ट अप्रैल को एंट्री करेंगे, ओपनिंग एंट्री करेंगे, वो हमारी ब्रॉट डाउन से होगी। ठीक है, चलो फिर क्या है, स्टॉक हुआ डेबिट, तो अब स्टॉक का भी एक अकाउंट बनेगा, लेजर अकाउंट, और डेबिट साइड पे कितना लिख दोगे बच्चों आप, चालीस हज़ार। तो स्टॉक अकाउंट बन गया और यहाँ पे आपने क्या लिख दिया, चालीस हज़ार, वही टू बैलेंस बी डी। ठीक है, नेक्स्ट देखो, प्लांट अकाउंट डेबिट पचास हज़ार, ऐसे प्लांट अकाउंट भी बना दिया आपने, ये प्लांट अकाउंट हो गया आपका पचास हज़ार, टू बैलेंस ब्रॉट डाउन। ठीक है, चलो आगे देखो, लैंड एंड बिल्डिंग डेबिट कितने से बच्चों, एक लाख रुपए से, तो लैंड एंड बिल्डिंग का आपने बना दिया लैंड एंड बिल्डिंग अकाउंट, एक लाख से डेबिट साइड पे लिख दिया टू बैलेंस ब्रॉट डाउन। ठीक है, चलो अगला देखो, सन्ड्री क्रेडिटर्स कितना है बच्चों, क्रेडिट किया आपने कितना, एक लाख रुपए। तो देखो अब जरा, तो आप अब देखो सन्ड्री क्रेडिटर्स का क्रेडिट किया है तो क्रेडिट साइड में लिखोगे क्या, एक लाख, और जब राइट साइड में लिखते हैं तो क्या लिखते हैं, बाय, है ना, लेफ्ट में लिखेंगे तो टू करके लिखते हैं और राइट में लिखते हैं तो बाय करके लिखते हैं। तो यहाँ पे आप क्या लिख दोगे, बाय बैलेंस ब्रॉट डाउन एक लाख रुपए। आया समझ में? बहुत सिंपल है। चलो ऐसे ही बच्चों कैपिटल का बन जाएगा, कैपिटल अकाउंट कितना, एक लाख सत्तर हजार। ठीक है, तो एक लाख सत्तर हजार से हम कैपिटल अकाउंट को क्रेडिट कर देंगे। क्रेडिट साइड पे आपने कैपिटल अकाउंट बनाया, उसका क्रेडिट साइड पे एक लाख सत्तर लिख दिया और क्या लिखोगे, बाय बैलेंस ब्रॉट डाउन। आया समझ में? आया समझ में? तो बच्चों ये हमारा था क्या, इलस्ट्रेशन वन। ठीक है, क्लियर है इतना? चलिए तो अब आगे हम लोग इलस्ट्रेशन टू भी देख लेते हैं।
चलिए तो इलस्ट्रेशन टू देख लेते हैं, क्या बोल रहा है। इसमें हमें अलग अलग ट्रांजैक्शंस दिए हैं बच्चों, ठीक है। तो इसकी हमें जर्नल एंट्री पास करनी है और उसके बाद हमें उनको अलग अलग लेजर में पोस्ट करना है, ठीक है। चलो तो क्या बोल रहा है, एक एक करके पहले जर्नल एंट्री पास कर लेते हैं सारी। क्या बोल रहा है, April one Ramesh started business with cash, तो इसकी आपको जर्नल एंट्री पता है क्या होगी, cash account debit to capital, ठीक है। तो अप्रैल वन को आप एंट्री क्या कर दोगे, cash account debit to capital account एक लाख, ठीक है, क्लियर है इतना। चलिए अगला, डिपॉजिटेड इन बैंक सत्तर हजार, तो हमने बैंक में डिपॉजिट किए, मतलब बैंक बैलेंस बढ़ रहा है और मेरा कैश बैलेंस कम हो रहा है, तो क्या करूंगी मैं, बैंक को डेबिट करूंगी और कैश को क्रेडिट करूंगी, bank account debit to cash account सत्तर हजार, ठीक है, इतना क्लियर है। चलो फिर क्या हुआ, bought goods for cash, cash में हमने गुड्स खरीदे, परचेज की, कैश गया, तो इसकी एंट्री आपको पता है, बहुत सिंपल सी है। खर्चा क्या हो रहा है, परचेज हो रहा है, परचेज अकाउंट डेबिट हो जाएगा और कैश जा रहा है तो कैश क्रेडिट हो जाएगा, purchase account debit to cash five thousand, ठीक है। चलो अब नेक्स्ट क्या है, drew cash from bank for office, तो हमने बैंक से कुछ पैसा निकाल लिया अपने ऑफिस यूज के लिए, ठीक है। तो अब क्या हो रहा है, मेरा बैंक बैलेंस क्या हो रहा है, कम हो रहा है, और कैश निकाल रही हूँ तो कैश बैलेंस बढ़ रहा है, तो क्या एंट्री हो जाएगी इसकी, cash account debit to bank, ठीक है, एक हजार रुपए। चलिए इसके बाद सोल्ड गुड्स टू कृष्णा पंद्रह सौ रुपये, फिफ्टीन हंड्रेड के गुड्स हमने कृष्णा को बेचे, ना लिखा है कैश में बेचे ना चेक, तो क्या मान के चल रहे हैं यहाँ पे क्रेडिट में बेचे। तो कृष्णा कौन बन गया हमारा, कृष्णा हमारा डेटर बन गया, तो कृष्णा को हम क्या कर देंगे, डेबिट पंद्रह सौ से, और सेल्स अकाउंट को कर देंगे क्रेडिट, ठीक है, Krishna account debit to sales account. चलिए फिर bought goods from Shyam two two five zero, हमने श्याम से गुड्स खरीदे दो हज़ार दो सौ पचास रुपये के, लेकिन यहाँ पे लिखा नहीं है कि हमने कैश में पेमेंट किया है चेक में, तो क्या मानेंगे कि हमने उधार में खरीदा, क्रेडिट परचेज की है, ठीक है। और क्रेडिट परचेज करते हैं तो क्या एंट्री होती है बच्चों, परचेज इज डेबिट ही होगा, खर्चा बढ़ रहा है हमारा, ठीक है। दूसरा क्रेडिट क्या होगा, श्याम, हमने सर पे बोझ ले लिया, हमने अभी उसको उधारी नहीं चुकाई, ठीक है, तो हमारे सर पे उधारी आ गई है, लाइबिलिटी आ गई है, तो हम श्याम अकाउंट को क्रेडिट कर देंगे, कितने से, टू टू फाइव जीरो से। फिर रिसीव फ्रॉम कृष्णा, कृष्णा से हमको कितने मिल गए बच्चों, पंद्रह सौ रुपये मिल गए, ठीक है। तो इसकी तो बहुत सिंपल एंट्री है, कैश मिला, कैश आया, ठीक है, तो कैश अकाउंट डेबिट हो जाएगा, ठीक है। और कृष्णा हमारा डेटर था तो उतने से अब उसकी वैल्यू कम हो जाएगी, तो हमारा कृष्णा अकाउंट क्रेडिट हो जाएगा, ठीक है, डेटर कम हो रहा है हमारा। नेक्स्ट देखो, paid cash to Shyam, Shyam को हमने 2150 दे दिए, ठीक है। अब बच्चों यहाँ पर लिखा नहीं है, लेकिन आप ये चीज़ देखो, यहाँ पे हमने श्याम से कितने के लिए थे गुड्स, 2250 रुपए के, ठीक है, और हमने उसको कितने का दे दिया, 2150, ठीक है। तो मतलब 100 रुपए हम मान के चल रहे हैं, यहाँ पे देखो क्या लिख दिया है, 100 रुपए का उसने हमें डिस्काउंट दिया है, क्लियरली लिखा है देखिए, ठीक है। तो 2250 के हमने गुड्स खरीदे थे श्याम से। अब श्याम को हम फुल एंड फाइनल पेमेंट कर रहे हैं, जिसमें हमने उसको 2150 पेमेंट कर दिया और उसने 100 रुपये का डिस्काउंट दे दिया, तो हमारी उधारी 2250 की पूरी पूरी खत्म। तो उधारी बच्चों शाम को हमने क्रेडिट किया था, उधारी खत्म होती है तो हम क्या करते हैं, डेबिट करते हैं। तो शाम को क्या कर देंगे, डेबिट। कितने से डेबिट करेंगे, श्याम अकाउंट डेबिट 2250। आपने पेमेंट कितने का किया, 2150, तो टू कैश अकाउंट कितना कर दोगे, 2150 का। और आपको डिस्काउंट मिला, मतलब क्या हुई, आपकी इनकम हुई, आपका गेन हुआ, तो टू डिस्काउंट रिसीव्ड कितना हो जाएगा बच्चों, 100 रुपए। क्लियर है ये एंट्री, ठीक है। चलो next, cash sales for the month. तो हमने कैश सेल्स करी, तो बहुत सिंपल एंट्री है, कैश आया, कैश डेबिट और रेवेन्यू हुआ, ठीक है। तो क्या हो जाएगी entry, cash account debit to sales 8000 रुपए से, ठीक है। चलो नेक्स्ट देखो, पेड रेंट। अब अप्रैल 30 को हमने रेंट पे किया और सैलरी भी पे की राम को 3000 रुपए, तो इसकी हम एक जस्ट एक साथ एंट्री कर देते हैं। क्या बच्चों, खर्चों को डेबिट कर दो और कैश को क्रेडिट कर दो। तो आप क्या एंट्री कर दोगे, रेंट अकाउंट डेबिट 500 रुपए, सैलरी अकाउंट डेबिट 3000, टू कैश अकाउंट टोटल कितना, 3500। आप चाहो तो आप अलग अलग एंट्री भी पास कर सकते हो, rent account debit to cash account 500 500 से, फिर salary account debit to cash account 3000 3000 से। कैश आपका टोटल 3500 ही जा रहा है, तो आप इस पूरी एंट्री को दो एंट्री में करो या एक एंट्री में करो, बात एक ही है, ठीक है। चलो ये भी हो गया आपका। तो बच्चों आपकी सारी जर्नल एंट्रीज पास हो गई, ठीक है, आपने पूरी जर्नल बना ली। अब बारी है किसकी, अब बारी है सबके लेजर अकाउंट बनाने की, ठीक है। तो अब एक एक लेजर अकाउंट बनाते हैं सबके साथ साथ में और उसको टिक करते जाते हैं। चलिए सबसे पहली एंट्री क्या थी हमारी, cash account debit to capital account. तो दो अकाउंट बनेंगे हमारे, कौन कौन से, कैश और कैपिटल। चलो तो दो अकाउंट देख लेते हैं।
कैश अकाउंट बना लिया और ये कैपिटल अकाउंट बना लिया, ठीक है। अब एंट्रीज देखो क्या क्या हो रही हैं। क्या हो रहा है, कैश को मैं क्या करूंगी, डेबिट करूंगी 1 लाख से, ठीक है। कैश को मैंने डेबिट किया 1 लाख से, तो यहाँ पे क्या करोगे आप देखो कैश अकाउंट पे, कैश अकाउंट के डेबिट साइड में जाओगे और यहाँ पे 1 लाख डेबिट कर दोगे, ठीक है। क्या है यहाँ पर, किस रीजन से ये 1 लाख रुपए डेबिट हुआ है, कैश टू कैपिटल एंट्री हुई थी, तो आप यहाँ पे क्या लिख दोगे, टू कैपिटल अकाउंट, ठीक है। एक अप्रैल 1 को एंट्री हुई है तो डेट आप अप्रैल 1 लिख दोगे। क्लियर है इतना, ठीक है। चलो नेक्स्ट, फिर आप उसी एंट्री को, अब इसी एंट्री को आपने कैश अकाउंट में पोस्ट कर दिया, अब इसको आपको कैपिटल अकाउंट में पोस्ट करना है, तो कैपिटल को आप क्या कर रहे हो, क्रेडिट कर रहे हो, ठीक है। कैपिटल को आप क्या कर रहे हो, क्रेडिट कर रहे हो, तो क्रेडिट साइड में आप क्या लिख दोगे बच्चों, 1 लाख। और रीजन क्या है उसका क्रेडिट होने का, कैश, क्योंकि कैश अकाउंट टू कैपिटल है ना, तो बाय कैश अकाउंट आप यहाँ पे लिख दोगे अप्रैल 1 को। क्लियर है इतना, ठीक है। चलो अब आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट एंट्री देखते हैं, बैंक टू कैश। तो बच्चों कैश अकाउंट तो बना हुआ है, अब एक और अकाउंट बनाना पड़ेगा, कौन सा, बैंक अकाउंट, ठीक है। अब एंट्री क्या हो रही है कि बैंक को हम क्या कर रहे हैं, डेबिट कर रहे हैं, तो एक बैंक अकाउंट और बना ले। चलो ये बैंक अकाउंट भी बना लिया, ठीक है। डेबिट साइड क्रेडिट साइड, क्या एंट्री हो रही थी, बैंक अकाउंट डेबिट, तो डेबिट साइड में क्या हो जाएगा, टू कैश अकाउंट 70,000, ठीक है, क्योंकि बैंक अकाउंट डेबिट कर रहे हैं 70,000 से, और रीजन क्या है उसका डेबिट होने का, कैश अकाउंट। सिमिलरली इसकी एंट्री कैश अकाउंट में भी होगी, तो एंट्री क्या थी बच्चों, bank account debit to cash, तो टू कैश मतलब कैश के क्रेडिट साइड पे आ जाएंगे, तो यहाँ पे 70,000 क्रेडिट कर देंगे और एंट्री क्या होगी, बाय बैंक अकाउंट, ठीक है। क्लियर है इतना? चलो नेक्स्ट, नेक्स्ट एंट्री है परचेजेस टू कैश। तो कैश अकाउंट बना हुआ है लेकिन परचेज अकाउंट नहीं बना है, तो परचेज अकाउंट भी बनाना पड़ेगा। और कितने का अमाउंट है एक बार वो भी देख लो, 5,000 रुपए का, ठीक है। तो बच्चों एक परचेज अकाउंट भी बना लेते हैं, एक परचेज अकाउंट भी बना लिया, ठीक है। एंट्री क्या हो रही थी बच्चों, परचेज अकाउंट डेबिट, तो डेबिट साइड में आ जाओ अकाउंट के, ठीक है। कितना, 5,000 से, तो 5,000 लिख दिया। किसके कारण हो रही थी, कैश के कारण, तो टू कैश अकाउंट। आया समझ में? अब एंट्री क्या थी, purchase account debit to cash, तो हमने परचेज अकाउंट में तो इफेक्ट ले लिया, अब कैश अकाउंट में भी एंट्री करनी पड़ेगी। चलो तो कैश अकाउंट में चलते हैं।
तो क्या एंट्री थी? Purchase account debit to cash account, मतलब कैश क्या हो रहा था? क्रेडिट हो रहा था, ठीक है। तो आप क्रेडिट साइड पे आ जाओगे और यहाँ पे क्या लिख दोगे, किसके कारण हो रहा है? बाय परचेज अकाउंट, कितना? पाँच हजार। आया समझ में पोस्टिंग कैसे हो रही है? बहुत सिंपल है। और देखो कैश अकाउंट में क्या हो रहा है, मैं आपको एक बहुत सिंपल तरीका बताती हूँ। जब कैश आ रहा है तो सारा डेबिट साइड में आएगा, ठीक है। तो सारा कैश जो आ रहा है, ठीक है, जो इन आ रहा है, और अगर कैश जा रहा है बिजनेस से, आउट हो रहा है, ठीक है, कैश इज गोइंग आउट, तो आपका क्रेडिट साइड में आती जाएंगी। तो बैंक में आपने डिपॉजिट किया तो आपका कैश गया, आपने परचेज किया तो आपका कैश गया, तो वो सब आपका इस साइड पे आ जाएगा, ठीक है। चलो अब आगे बढ़ो, आगे देखते हैं नेक्स्ट क्या है बच्चों, कैश टू बैंक, ठीक है। तो अब कैश अकाउंट क्या हो रहा है? डेबिट, हमने पैसा निकाला था, ठीक है। तो आपकी एंट्रीज जो है वो कैश अकाउंट में भी होगी और बैंक अकाउंट में भी होगी, कितने की? हजार रुपए की। तो अब एंट्री याद रखो, इसको हम लेजर में पोस्ट कर देते हैं। तो बच्चों क्या है? कैश अकाउंट डेबिट, तो डेबिट साइड में आ जाओ, कितना? हजार रुपए, हजार रुपए से एंट्री कर दी, ठीक है। और क्या हो रहा है? टू बैंक अकाउंट के कारण हो रहा है वो, तो यहाँ लिख दिया। अब सिमिलरली बैंक अकाउंट में भी आ जाओ, ठीक है, bank account cash account debit to bank हो रहा है, मतलब बैंक क्रेडिट हो रहा है, तो इधर आ जाओ, हजार रुपए क्रेडिट में लिख दिया, और किसके कारण हो रहा है? By cash. क्लियर है इतना? ठीक है, चलो ये भी हो गया। अब नेक्स्ट एंट्री क्या है बच्चों? Krishna account debit to sales. तो हमने ना कृष्णा अकाउंट बनाया है ना हमने सेल्स अकाउंट बनाया, तो हमको दोनों ही बनाना पड़ेगा, ठीक है। चलो तो बना लेते हैं। और कितना अमाउंट से हो रहा है? पंद्रह सौ रुपये, तो ये भी याद रखते हैं। चलो कृष्णा अकाउंट बना लो, ठीक है। तो एक सेल्स अकाउंट बना लिया बच्चों हमने, और ये एक कृष्णा अकाउंट बना लिया, ठीक है। एंट्री क्या हो रही है अब? Krishna account debit to sales, तो कृष्णा अकाउंट के डेबिट साइड में लिख दो पंद्रह सौ रुपये, रिकॉर्ड कर लिया। किसके कारण हो रहा है? सेल्स के कारण, तो टू सेल्स अकाउंट लिख दिया, ठीक है। सिमिलरली अब सेल्स अकाउंट में क्या हो जाएगा बच्चों? बाय कृष्णा, ठीक है, क्योंकि Krishna account debit to sales हो रहा है तो सेल्स के क्रेडिट में आ जाएंगे, पंद्रह सौ लिख देंगे, बाय कृष्णा लिख देंगे। आया समझ में? चलो अगला देखो, अगली जर्नल एंट्री देखें जरा। हाँ, अब है purchases account debit to Shyam. तो आपने परचेज अकाउंट तो बनाया है लेकिन श्याम का अकाउंट नहीं बनाया है, तो श्याम का अकाउंट भी बना लो। क्या कितने से एंट्री हो रही है? 2250 से बच्चों, है ना। चलो तो परचेज का अकाउंट बना लेते हैं एक और। परचेज अकाउंट बना था हमने, श्याम अकाउंट नहीं बनाया है, तो एक श्याम का अकाउंट बना लेते हैं, ठीक है। क्या एंट्री हो रही है बच्चों? Purchase account debit to Shyam, मतलब श्याम क्या हो रहा है? क्रेडिट, तो क्रेडिट साइड में लिख दोगे आप 2250 और क्या लिख दोगे? बाय परचेजेज अकाउंट, ठीक है, समझ में आ रहा है। चलो नेक्स्ट, दूसरी एंट्री क्या होगी, इस, इसका दूसरा इफेक्ट क्या होगा? Purchases account debit to Shyam, ठीक है। तो परचेज क्या कर रहे हैं? डेबिट कर रहे हैं, 2250 लिख दो डेबिट साइड में, किसके कारण हो रहा है? टू श्याम। आया समझ में? ठीक है, तो ये मेरा परचेज अकाउंट का हो गया। अब नेक्स्ट एंट्री है बच्चों, cash account debit to Krishna. तो कृष्णा से हमें पैसा आया है ना, तो अब कैश अकाउंट भी बना हुआ है और कृष्णा अकाउंट भी बना है, तो चलो दोनों में एंट्री कर लेते हैं। तो बच्चों कैश अकाउंट क्या हो रहा है? डेबिट, तो डेबिट साइड में आ जाओ, कितना मिला? 1500 मिला। किसके कारण मिला? टू कृष्णा से मिला, ठीक है, तो टू कृष्णा करके 1500 लिख दोगे। अब जाओ कृष्णा के अकाउंट में, अब कृष्णा के अकाउंट में जाते हैं, ठीक है, और क्या हुआ है? Cash account debit to Krishna, मतलब कृष्णा क्या हुआ है? क्रेडिट, तो क्रेडिट साइड में लिख दो क्या? 1500, और क्या लिखोगे? By cash account. क्लियर है इतना? ठीक है, देखो कितना इजी है लेजर पोस्टिंग, कुछ नहीं है, बस आपको बाइफर्केट करके सबको अपने अपने डब्बे में डालना है और कुछ नहीं है। चलो नेक्स्ट क्या है, देखो अब यहाँ पे श्याम अकाउंट आ रहा है, कैश अकाउंट आ रहा है और डिस्काउंट रिसीव्ड अकाउंट। तो बच्चों आपने श्याम अकाउंट बनाया है? हाँ बनाया है। कैश अकाउंट बनाया है? हाँ बनाया है, लेकिन डिस्काउंट रिसीव्ड अकाउंट नहीं बनाया है, तो चलो इसको भी बना लेंगे। ठीक है, हम डिस्काउंट रिसीव्ड अकाउंट भी ये हमने बना लिया। ठीक है, अब क्या एंट्री है बच्चों, जरा एंट्री देखो, Shyam account debit to cash to discount received. ठीक है, तो बच्चों एक बात बताओ, श्याम अकाउंट को क्या कर रहे हैं हम? डेबिट कर रहे हैं। तो चलो सबसे पहले श्याम अकाउंट पे चलते हैं। अब देखो यहाँ पे आपको एक कंपाउंड एंट्री को सीख, सीखने मिलेगा कैसे करते हैं। ठीक है, तो श्याम अकाउंट को बच्चों क्या कर रहे हैं हम? डेबिट कर रहे हैं, तो डेबिट साइड में जाओ, लेकिन जो डेबिट हो रहा है वो दो कारणों से हो रहा है। ठीक है, 2150 हो रहा है टू कैश अकाउंट के कारण और 100 रुपये हो रहा है टू डिस्काउंट रिसीव्ड अकाउंट के कारण। आया समझ में? क्योंकि हमारी एंट्री क्या थी बच्चों, हमारी एंट्री थी Shyam debit to cash to discount received. ठीक है, तो श्याम को डेबिट किया है किन कारणों से, इन दोनों कारणों से। तो टू कैश अकाउंट भी लिखोगे, टू डिस्काउंट रिसीव्ड भी लिखोगे और 2150 और 100, तो ये टोटल कितना हो गया, ये 2250। ठीक है, जितने से हमने श्याम के अकाउंट को डेबिट किया था। आया समझ में? समझ में आई एंट्री? चलो बहुत बढ़िया। तो आपने श्याम अकाउंट में तो इसका इफेक्ट दे दिया, अब आपको कैश अकाउंट में भी इसका इफेक्ट देना है और डिस्काउंट रिसीव्ड में भी देना है। तो यहाँ पे तीन तीन अकाउंट इन्वॉल्व हो गए। तो अब बच्चों देखो, कैश अकाउंट में आपकी क्या एंट्री होगी, Shyam account debit to cash, मतलब कैश क्रेडिट हो रहा है। कितने से बच्चों, कितने से कैश क्रेडिट हो रहा है, 2150 से हो रहा है। और किसके कारण हो रहा है, श्याम के कारण। तो यहाँ पे आप लिख दोगे बाय श्याम। ठीक है, सिमिलरली डिस्काउंट रिसीव्ड भी क्रेडिट हो रहा है, तो डिस्काउंट रिसीव्ड के क्रेडिट साइड में चले जाओगे आप और क्या लिख दोगे, 100 रुपए किसके कारण हो रहा है, श्याम के कारण। आया समझ में? तो श्याम डेबिट हो रहा है दो कारण से, कैश और डिस्काउंट रिसीव्ड के कारण से। ठीक है, तो इसलिए यहाँ पे दोनों आ रहे हैं, लेकिन कैश जो है वो श्याम के कारण जा रहा है और डिस्काउंट रिसीव्ड में श्याम के कारण मिल रहा है। आया समझ में? इस तरीके से आपको ऑपोजिट अकाउंट देखना है। अगर आप क्रेडिट वाली चीज़ें रिकॉर्ड कर रहे हो तो आपको डेबिट साइड वाली चीज़ें देखनी है, और डेबिट साइड वाली चीज़ें रिकॉर्ड कर रहे हो तो आपको क्रेडिट साइड वाली देखनी है। आया समझ में? चलो अब ये हो गया। नेक्स्ट देखते हैं जरा। नेक्स्ट है बच्चों cash account debit to sales. तो दोनों ही अकाउंट बने, कैश भी बना है सेल्स भी बना है। तो चलो 8000 से एंट्री करनी है, कैश अकाउंट के डेबिट साइड में चले जाते हैं फटा फटाफट। 8000 बुक कर दिया आपने, डेबिट कर दिया, किसके कारण हो रहा है, टू सेल्स अकाउंट के कारण। ठीक है, सिमिलरली सेल्स अकाउंट पे जाओ, सेल्स अकाउंट पे जाते हैं। ठीक है, तो कैश सेल्स की है, cash account debit to sales, sales के क्रेडिट में जाके 8000 रिकॉर्ड करो, किसके कारण, कैश आ रहा है हमें, तो बाय कैश अकाउंट यहाँ पे कर देंगे। आया समझ में? ठीक है, चलो नेक्स्ट, ये कैश सेल्स भी हो गई हमारी। ठीक है, अब नेक्स्ट देखो, rent account debit, salaries account debit to cash account. ठीक है, तो अब आपने रेंट अकाउंट बनाया है, नहीं बनाया है, सैलरी अकाउंट बनाया है, नहीं बनाया है, ये भी दोनों बना लो, कैश अकाउंट तो बना हुआ है। तो बच्चों रेंट अकाउंट बना लिया और एक सैलरीज अकाउंट और बना लिया। ठीक है, तो बच्चों एंट्री क्या है, रेंट कितने का भरा, 500 रुपये का, रेंट अकाउंट डेबिट हुआ है कितने से, 500 से, तो 500 लिख दो। और पेमेंट किस में हुआ है, कैश में, तो टू कैश अकाउंट आ जाएगा यहाँ, है ना, क्योंकि एंट्री थी rent account debit to cash. ठीक है, सिमिलरली बच्चों सैलरीज में क्या हो जाएगा, सैलरी कितने की पे करी, 3000 से डेबिट की, तो डेबिट साइड में 3000 लिख लो। पेमेंट हुई कैश में, तो टू कैश अकाउंट आ गया यहाँ।
ये कुछ नहीं, जर्नल एंट्री ही चल रही है जो हम यहाँ पे कर रहे हैं ना, देखो उसी की पोस्टिंग चल रही है पूरी, ठीक है। अब कैश अकाउंट में इफेक्ट देना है, रेंट और सैलरी में आपने दे दिया, अब देखो कैश अकाउंट में कैसे इफेक्ट जाएगा, ठीक है। कैश अकाउंट में बच्चों, कैश अकाउंट क्या हो रहा है, credit, salary account debit, rent account debit, to cash. तो आप कैश के क्रेडिट साइड में चले जाओगे, पाँच सौ रुपये लिख दोगे, किसके कारण हो रहा है, तो रेंट कितना हो गया बच्चों, फाइव हंड्रेड हो गया, ठीक है। और सैलरीज कितनी हो गई आपकी, सैलरीज आपने बाय सैलरीज अकाउंट लिख दिया तीन हज़ार। आया समझ में? तो by rent account five hundred, by salaries account three thousand, ठीक है। अब बच्चों यहाँ पे देख लो क्या हमारी सारी जर्नल एंट्रीज के हमने पोस्टिंग कर दी है। अब जर्नल एंट्रीज की पोस्टिंग करके आपको मुक्ति नहीं मिलेगी, अभी आपको सारे अकाउंट्स को बैलेंस करना पड़ेगा, ठीक है। चलो तो अब ज़रा यहाँ पे डेबिट का टोटल कितना आ रहा है, एक लाख दस हज़ार पाँच सौ, ठीक है। यहाँ पे कम आ रहा है क्रेडिट, तो यहाँ पे बैलेंस हमने डाल दिया कितना, by balance carried forward twenty nine thousand eight fifty, ठीक है, carried down by balance C D. तो टोटल अपना एक दस, one lakh ten thousand five hundred दोनों साइड का टैली हो गया। और फिर जब आप नेक्स्ट मंथ में इसको कैरी फॉरवर्ड करोगे तो यहाँ पे क्या लिख दोगे बच्चों, to balance brought down twenty nine thousand eight fifty, ठीक है। तो जो क्लोजिंग बैलेंस है मेरा इस मंथ का, वो अगले मंथ का ओपनिंग बैलेंस हो जाएगा। तो मई फर्स्ट में मैं ओपनिंग बैलेंस अपना ब्रॉट डाउन कर रही हूँ। आया समझ में? तो ये कैश अकाउंट हो गया। अब आ जाओ कैपिटल अकाउंट। बच्चों कैपिटल अकाउंट क्रेडिट बैलेंस एक लाख है, डेबिट देखो आपने एक लाख, ठीक है। तो आप टू बैलेंस कैरिड डाउन लिख दोगे एक लाख रुपए। आया समझ में? अब यहाँ पे बच्चों बैंक अकाउंट क्या है, देखो बैंक अकाउंट यहाँ पर डेबिट है और ये भी मेरा, हाँ, तो सत्तर हज़ार में से मेरा एक हज़ार गया, टोटल कितना बैलेंस बच रहा है मेरा सिक्सटी नाइन थाउजेंड, ठीक है। तो ये आपका टोटल सेवेंटी थाउजेंड हो गया। तो ये आपका बाय बैलेंस कैरिड डाउन यहाँ पे नेक्स्ट मंथ में टू बैलेंस ब्रॉट डाउन हो जाएगा, ठीक है। तो बैंक अकाउंट आपने देख लिया। अब परचेज अकाउंट है। अब बच्चों एक चीज़ समझ लो, बहुत सिंपल सी, क्या है वो, वो मैं आपको बता देती हूँ। क्या होता है, हमारा जो जितने भी एक्सपेंसेस, ठीक है, या रेवेन्यू, ठीक है, या इनकम, ठीक है, तो जितने भी एक्सपेंसेस, रेवेन्यू, इनकम, लॉस, ये जो सब चीज़ें हैं, ठीक है, ये मेरा इनका बैलेंस जो है बच्चों वो कहाँ पे जाके मरता है, इनका बैलेंस जो है, ठीक है, इनका जो भी बैलेंस आएगा वो मेरा जाएगा प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में, और उसके बाद उससे मेरा प्रॉफिट निकलता है। लेकिन वहीं पर अगर मेरा कैपिटल लायबिलिटी या असेट है, ठीक है, तो उसका जो बैलेंस है बच्चों वो मेरा कहाँ पे कैरी, कहाँ पे जाता है, ट्रांसफर करते हैं हम उसको, उसको हम लेके जाते हैं बैलेंस शीट में, ठीक है। तो जो भी expenses, revenue, loss, income, gain, ये जो सारी चीज़ें, ये सारा इन सब के बैलेंस उठ के जाएंगे मेरे प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में, ठीक है। और कैपिटल, लायबिलिटी, असेट के जो मेरे बैलेंस आ रहे हैं वो मेरे जाएंगे बैलेंस शीट में। क्लियर है इतना? ठीक है। तो ऐसे आपने देखो परचेज अकाउंट बनाया, बनाया था, तो इसका जब आपका टोटल करके आप जब बैलेंस निकालोगे तो वो आपका प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में चला जाएगा। सेल्स का भी ऐसे ही होने वाला है, ठीक है, क्योंकि रेवेन्यू है। कृष्णा हमारा सेटल्ड है पूरा, क्योंकि 1500 की सेल हुई थी और 1500 को उसने हमें दे भी दे दिए। श्याम भी मेरा पूरा सेटल्ड है, मैंने उससे 2250 का परचेज किया था और उसको पूरा फुल सेटलमेंट में पेमेंट हो गया, ठीक है। फिर डिस्काउंट रिसीव्ड बच्चों, ये भी मेरा गेन है तो ये भी मेरा प्रॉफिट एंड लॉस में जाएगा, ठीक है। इसका भी हम बैलेंस जो निकालेंगे वो, ठीक है। ऐसी रेंट अकाउंट भी मेरा खर्चा है, सैलरी अकाउंट भी मेरा खर्चा है, तो ठीक है। इन सब के भी बैलेंसेस निकलते हैं, लेकिन वो मैं आपको अभी इतना नहीं करके बता रही हूँ, आपको सिंपली बता रही हूँ कि इनके जो बैलेंस निकालेंगे वो जाएंगे प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में, और जो हमारे ये वाले हैं कैपिटल, लायबिलिटी और असेट, इसके बैलेंसेस जाते हैं हमारे बैलेंस शीट में। आया समझ में? ठीक है। तो अब आगे भी और, और, और हम डिटेल डिटेल Illustrations करने वाले हैं, तो घबराना नहीं है, कंफ्यूज नहीं होना है, बहुत ही सिंपल है लेजर पोस्टिंग, आप देख चुके हो। चलिए तो देखते हैं इलस्ट्रेशन नंबर 3 क्या बोल रहा है। Ashok of Delhi started business on 1 April 2020। तो जो अशोक करके हैं उन्होंने 1 अप्रैल 2020 को अपना बिजनेस स्टार्ट किया with machinery of 4 lakh and furniture of 1 lakh, ठीक है। तो मशीनरी 4 लाख रुपए की वो लेके आए और फर्नीचर भी 1 लाख रुपए का लेके आए, मतलब क्या आया, ये कैपिटल आया। He purchase these assets from Delhi and paid by cheque from his saving account, ठीक है। He introduced capital of rupees 1 lakh in cash, और 1 लाख रुपए कैश भी लेकर आए। अब हमें जर्नलाइज करना है फॉलोइंग ट्रांजैक्शंस और उनके लेजर भी बनाने हैं, ठीक है। ये सारे उनको बैलेंस भी करना है, ठीक है, एंड बैलेंस देम भी बोला है, और उसके अलावा ये सारे ट्रांजैक्शंस भी दिए हुए हैं। चलिए बच्चों, तो अब एक एक करके पहले जर्नल एंट्री सारी पास कर लेते हैं, ठीक है। सबसे पहली एंट्री क्या होगी, मशीनरी, फर्नीचर और ये कैश लाने की एंट्री हो जाएगी, ठीक है। तो क्या हो जाएगा बच्चों, मशीनरी अकाउंट आया डेबिट होगा, असेट आ रहा है 4 लाख, फर्नीचर डेबिट होगा, 1 लाख रुपए आ रहा है, ठीक है। टू कैपिटल कितना टोटल लेकर आया वो 5 लाख, क्लियर है। तो मशीनरी भी लेके आया, फर्नीचर भी लेके आया एज कैपिटल। सेकेंड एंट्री बच्चों एक क्या थी कि वो कैश लेके आया 1 लाख रुपए, तो cash account debit to capital account हो जाएगा, ठीक है। ये हम मार्क करते जाते हैं। चलिए ठीक है, तो ये वाले हमने कवर कर लिए। अब, अब क्या बच रहा है, ये वाले ट्रांजैक्शंस, तो इनको भी देख लेते हैं। Purchase goods for cash from Ram, तो बच्चों हम लोगों ने गुड्स परचेज किए कैश में, तो बहुत सिंपल एंट्री है, purchase account debit to cash account, कितना, 55,000। ठीक है, फिर purchased goods from Naresh 40,000, Naresh से गुड्स खरीदे, लेकिन यहाँ पे कुछ भी नहीं लिखा है कि कैश में पेमेंट किया या चेक से पेमेंट किया, उसका मतलब क्या हुआ कि ये हमने क्रेडिट परचेज किया है। तो बच्चों क्या हो जाएगा, परचेजेस अकाउंट तो डेबिट होगा, लेकिन क्रेडिट क्या होगा, नरेश अकाउंट, क्योंकि वो हमारा अब क्रेडिटर बन गया है, हमारे सर पे बोझ आ गया है। तो purchase account debit to Naresh कितना हो जाएगा, 40,000। चलिए फिर sold goods for cash 70,000, तो हमने कैश सेल्स करी है, कैश सेल्स की बहुत सिंपल एंट्री है, 70,000 की है, तो कैश आ रहा है, कैश अकाउंट डेबिट हो जाएगा, और रेवेन्यू बढ़ रहा है हमारा तो सेल्स अकाउंट क्रेडिट हो जाएगा, cash account debit to sales account 70,000। ठीक है, चलो next, cash deposited in bank, तो हमने बैंक में कैश डिपॉजिट किया। ठीक है, तो इसकी एंट्री क्या हो जाएगी, बैंक बैलेंस बढ़ रहा है तो बैंक क्या हो जाएगा, डेबिट, बैंक अकाउंट डेबिट। ठीक है, और कैश अकाउंट क्या हो जाएगा, क्रेडिट, कितना, 80,000 से। चलिए फिर क्या हुआ, हमने मशीनरी खरीदी और मशीनरी खरीदी 10,000 रुपए की, तो कुछ भी नहीं लिखा है तो हम मान लेंगे कि कैश में खरीदी, तो एंट्री क्या हो जाएगी, machinery account debit to cash, कितना बच्चों, 10,000 रुपए। ठीक है, क्लियर है इतना। चलो अब नेक्स्ट देखो, फिर क्या हुआ, next sold goods to Garg brothers, तो बच्चों गर्ग ब्रदर्स करके हैं, उनको हमने गुड्स जो हैं वो हमने बेचे। ठीक है, लेकिन यहाँ पे कुछ भी नहीं लिखा कि हमको कैश मिला या चेक मिला उसके अगेंस्ट, तो यहाँ पे मतलब क्या हो रहा है, ये क्रेडिट सेल हो रही है, तो 30,000 की क्रेडिट सेल हो जाएगी। ठीक है, तो क्या एंट्री हो जाएगी बच्चों, डेटर बन रहा है गर्ग ब्रदर्स, उससे अब हमको पैसा लेना है तो इसलिए हम उसको डेबिट कर देंगे टू सेल्स अकाउंट, तो Garg brothers debit to sales account 30,000। चलिए उसके बाद रिटर्न गुड्स टू नरेश। ठीक है, तो हमने नरेश से जो पहले परचेज किए थे उस, उसको हमने कुछ गुड्स, हमें कुछ क्वालिटी सही नहीं लगी या जो भी रीज़न रहा, हमने उसको रिटर्न कर दिए। मतलब क्या हो रहा है, जो गुड्स खरीदे उसको रिटर्न कर रहे हैं, तो यहाँ पे क्या हो रहा है, परचेज रिटर्न, तो उल्टी एंट्री हो जाएगी बच्चों। परचेज को क्या करते हैं, डेबिट, तो परचेज रिटर्न को क्या करेंगे हम, क्रेडिट। तो आप रिटर्न आउटवर्ड भी लिख सकते हो या इसको आप परचेज रिटर्न भी लिख सकते हो, one and the same thing. आपको हम बता, हम लोग डिस्कस कर चुके हैं कि हम लोग ने जो परचेज किया वो बाहर की तरफ वापस रिटर्न कर रहे हैं, तो इसलिए उसको परचेज रिटर्न या रिटर्न आउटवर्ड भी बोलते हैं, ठीक है। और अगर सेल्स मैंने किसी को बेचा और वो मुझे वापस कर रहा है तो उसको सेल रिटर्न या रिटर्न इनवर्ड भी बोलते हैं, ठीक है। तो आप कुछ भी लिख सकते हो, दोनों ही सही है। तो आप नरेश उतने से आपका क्रेडिटर था, सर पे बोझ था, लेकिन आप उसको गुड्स कुछ वापस कर रहे हो तो आपकी उधारी कम हो रही है एक तरीके से, अब उसको उतना कम पे करना पड़ेगा आपको। तो क्या एंट्री हो जाएगी, Naresh account debit to purchase return और रिटर्न आउटवर्ड, दैट इज 2000, ठीक है। चलो नेक्स्ट क्या है, paid salary to staff for the month of April. तो हमने सैलरी पे कर दी, कितनी, 10,000, तो हमारा खर्चा हुआ, तो बहुत सिंपल एंट्री है इसकी। सैलरी अकाउंट डेबिट, खर्चे को डेबिट करते हैं, खर्चा बढ़ता है तो टू कैश अकाउंट कितना हो गया, 10,000। चलिए आगे, रिसीव्ड बैंक इंटरेस्ट, तो हमको बैंक से 400 रुपये इंटरेस्ट मिला, मतलब क्या हुआ, इनकम हुई, ठीक है। इनकम होती है तो क्या करते हैं, क्रेडिट करते हैं, तो बैंक इंटरेस्ट को हम क्या कर देंगे, क्रेडिट, ठीक है, टू इंटरेस्ट रिसीव्ड अकाउंट। और डेबिट क्या है, बैंक इंटरेस्ट मिले तो बैंक ने हमारे सीधे बैंक अकाउंट में डेबिट की, वो क्रेडिट कर दिया है, ठीक है, हमारे बैंक अकाउंट में उसने सीधे वो ट्रांसफर कर दिया इंटरेस्ट, तो हमारा बैंक बैलेंस बढ़ रहा है, तो हम इसलिए क्या करते हैं, बैंक अकाउंट डेबिट, ठीक है। तो बैंक अकाउंट डेबिट 400 टू इंटरेस्ट रिसीव्ड 400, ठीक है। चलिए लास्ट जर्नल एंट्री है, पेड फॉर कोरियर चार्जेस, कितना बच्चों, 1000 रुपये पे करें कोरियर चार्जेस के लिए हमने, ठीक है। तो ये भी खर्चा हो गया हमारा पोस्टेज एंड कोरियर करके, ठीक है। तो postage and courier expenses account debit, खर्चा बढ़ा, टू कैश अकाउंट कितना हो गया, 1000। तो बच्चों ये हमारी सारी जर्नल एंट्रीज पूरी पास कर दी। अब क्या बारी है, एक एक जर्नल एंट्री को देखते हुए उसको लेजर में पोस्ट करने की। चलो तो देखो एक एक एंट्री देखते जाओ। तो यहाँ पे बच्चों तीन अकाउंट तो पहले ही समझ में आ गए, मशीनरी अकाउंट बनेगा, फर्नीचर अकाउंट बनेगा और कैपिटल अकाउंट बनेगा। तो चलो ये तीनों अकाउंट बना लेते हैं। मशीनरी कितने, 4 लाख की ली, फर्नीचर को हमने डेबिट किया 1 लाख से और कैपिटल हमारा क्रेडिट हुआ 5 लाख से। तो ये एंट्री याद रखना बस आप। चलो तो आप मशीनरी अकाउंट बना लेंगे, फर्नीचर अकाउंट बना लेंगे और हमारा कैपिटल अकाउंट बना लेंगे, ठीक है। तो हमारी एंट्री क्या थी बच्चों, machinery account debit, furniture account debit to capital, मतलब कैपिटल के क्रेडिट में। और वो क्रेडिट क्या क्या अमाउंट होंगे, एक तो बाय मशीनरी हो जाएगा 4 लाख, क्योंकि मशीनरी के कारण 4 लाख से कैपिटल बढ़ रहा है, और बाय फर्नीचर 1 लाख रुपए, ठीक है, आया समझ में? क्योंकि हमारी एंट्री क्या हो रही थी, Machinery debit, furniture debit to capital. कितना था ये? 4 लाख, ये था 1 लाख और ये था 5 लाख। ठीक है, आया समझ में? चलिए फिर मशीनरी अकाउंट में क्या हो जाएगा? मशीनरी अकाउंट डेबिट होगा कितने से? 4 लाख से, लेकिन किस चीज़ के कारण इफेक्ट आ रहा है? कैपिटल के कारण। ठीक है, कैपिटल लेके आ रहे हैं। सिमिलरली फर्नीचर में कितना डेबिट होगा बच्चों? 1 लाख रुपए, और किस चीज़ के कारण आ रहा है? कैपिटल, तो टू कैपिटल अकाउंट हो जाएगा। आया समझ में? चलिए ये हो गया हमारा पहली एंट्री। अब नेक्स्ट एंट्री लेते हैं कैश टू कैपिटल। तो कैपिटल अकाउंट तो खुला हुआ है, एक कैश अकाउंट और खोल लेते हैं, और कितना अमाउंट है बच्चों? 1 लाख। ठीक है, तो cash account, cash account debit हुआ है टू कैपिटल, तो कैश अकाउंट के डेबिट साइड में लिख दोगे 1 लाख, और पर्टिकुलर्स में क्या कौन सा हेड आ जाएगा हमारा? टू कैपिटल अकाउंट। ठीक है, सिमिलरली कैपिटल अकाउंट क्या हुआ है? क्रेडिट, तो क्रेडिट साइड में क्या लिख दोगे? 1 लाख, और क्या आया है एज कैपिटल? कैश आया है, तो बाय कैश अकाउंट। ठीक है, या कैपिटल के क्रेडिट साइड में लिख दोगे। चलिए बहुत सिंपल है। अब नेक्स्ट क्या है, हमने परचेज किया, ठीक है, तो कैश अकाउंट बना हुआ है, अब परचेज अकाउंट नहीं बना है, तो इसको भी बना लो। कितने का? 55,000 का। अब एक परचेज अकाउंट बना लेंगे बच्चों, है ना। तो एंट्री क्या थी? Purchase account debit to cash, तो परचेज अकाउंट के डेबिट साइड में आके आप क्या लिख दोगे? 55,000। ठीक है, और किस में पेमेंट हो रहा है? कैश में, टू कैश अकाउंट। आया समझ में? और कैश अकाउंट में जाओगे फिर आप इसके बाद परचेजेस टू कैश, तो कैश के क्रेडिट साइड में जाओगे और वहां पे क्या लिख दोगे? बाय परचेजेस अकाउंट 55,000। समझ में आ रहा है? तो कैश के लेजर में बाय परचेजेस आएगा और परचेजेस के लेजर में टू कैश अकाउंट आएगा। समझ में आ रही है? चलो अब नेक्स्ट, नेक्स्ट देखें जरा, परचेजेस टू नरेश। तो बच्चों परचेजेस अकाउंट बन चुका है, लेकिन अभी नरेश अकाउंट नहीं बना है। और नरेश क्या है? नरेश से हमने उधारी में खरीदा, तो नरेश हमारा क्रेडिटर है, तो नरेश अकाउंट भी बना लेते हैं एक। ठीक है, ये हमारा क्रेडिटर है। तो क्या एंट्री हुई है बच्चों? Purchase account debit to Naresh, तो नरेश के, नरेश के क्रेडिट साइड में आ जाएंगे हम और वहां क्या लिख देंगे? बाय परचेजेस अकाउंट। और परचेजेस अकाउंट क्या हुआ है? डेबिट हुआ है, परचेज अकाउंट डेबिट, तो डेबिट के साइड जाके क्या लिख देंगे? टू नरेश, कितना? 40,000। आया समझ में? चलिए अब नेक्स्ट देखें जरा, फिर क्या है, हमने कैश सेल्स करी, तो बच्चों कैश अकाउंट बना हुआ है लेकिन सेल्स अकाउंट अभी नहीं बना है, तो चलो इसको भी बना लेते हैं। क्या है, सेवेंटी थाउजेंड अमाउंट है। चलो तो पहले तो एंट्री कर लो, क्या कैश अकाउंट के डेबिट साइड में क्या आएगा, कैश अकाउंट डेबिट सत्तर हज़ार, लेकिन किसके कारण हुआ, सेल्स के कारण आया है, तो टू सेल्स अकाउंट, ठीक है। वैसे आप सेल्स अकाउंट भी बना लोगे एक, ठीक है। तो cash account debit to sales, तो सेल्स क्या हुआ है, क्रेडिट, तो क्रेडिट साइड में क्या एंट्री कर दोगे, सत्तर हज़ार से, और बाय कैश, कैश आया है आपको सेल्स के अगेंस्ट, ठीक है, ये आपकी कैश सेल्स हुई है तो ये दिखा देता है आपको, ठीक। चलो नेक्स्ट देखो, नेक्स्ट हुआ है बच्चों हमारा बैंक में डिपॉजिट किया है हमने कैश, ठीक है, तो यहाँ पे बैंक अकाउंट भी इन्वॉल्व है और कैश भी इन्वॉल्व है। कितना बच्चों, अस्सी हज़ार। तो एंट्री क्या है, bank account debit to cash, तो चलो बैंक अकाउंट भी बना लेते हैं, हमने अभी बैंक अकाउंट भी नहीं बनाया है, ठीक है। तो बैंक अकाउंट के डेबिट साइड में bank account debit to cash है, तो डेबिट साइड में क्या लिख दोगे आप, टू कैश अकाउंट अस्सी हज़ार, ठीक है। और कैश अकाउंट के उसमें आप क्या लिख दोगे, बाय बैंक अकाउंट अस्सी हज़ार, बाय बैंक अकाउंट अस्सी हज़ार आ जाएगा यहाँ पे बच्चों, ठीक है, क्लियर है। चलो आगे देखो, अब नेक्स्ट है हमारा मशीन खरीदी हमने कैश में, तो machinery account debit to cash, machinery account बना हुआ है, हाँ भाई बना हुआ है। कैश अकाउंट बना हुआ है, हाँ भाई। चलो फाइनली पहले से दो अकाउंट बने हुए हैं, कितना, दस हज़ार रुपये। तो चलो हम लोग सबसे पहले क्या करेंगे, मशीनरी अकाउंट के डेबिट में जाएंगे, क्योंकि हम कर रहे हैं मशीनरी अकाउंट डेबिट, तो डेबिट साइड जाके क्या लिख दोगे, टू कैश अकाउंट दस हज़ार, और कैश अकाउंट में जाके क्या लिख दोगे, बाय मशीनरी अकाउंट, ठीक है, दस हज़ार। अब आपको बहुत समझ में आ रहा होगा, बहुत इजीली आपको समझ में आ रहा होगा कि कैसे पोस्टिंग करनी है। चलो अब है Garg brothers debit to sales, तो गर्ग को हम, गर्ग ब्रदर्स को हमने, हम लोगों ने, हमारे डेटर हैं, हमने उनको उधारी में सेल्स करी है, ठीक है। तो यहाँ पे आपको गर्ग ब्रदर्स का भी अकाउंट बनाना पड़ेगा, सेल्स का तो बना हुआ है। अमाउंट क्या था बच्चों देख लें एक बार, तीस हज़ार। चलिए तो गर्ग ब्रदर्स का भी एक अकाउंट बना लेते हैं, तो गर्ग ब्रदर्स का भी एक अकाउंट बन गया, ठीक है। तो गर्ग ब्रदर्स डेबिट, तो डेबिट साइड में आ जाओ, और क्या हुआ है, सेल्स हुआ है, उनको सेल किया है, तो टू सेल्स अकाउंट कितना हो जाएगा, थर्टी थाउजेंड। और सेल्स अकाउंट में जाओगे, हमने सेल्स को क्या किया है, क्रेडिट, तो क्रेडिट साइड में आप क्या लिख दोगे, बाय गर्ग ब्रदर्स थर्टी थाउजेंड। आया समझ में? चलो फिर अगला देखें जरा, नेक्स्ट है बच्चों हमारा नरेश, जो हमारा क्रेडिटर है उसको हमने डेबिट किया है, Naresh account debit to return outward account. तो आपने रिटर्न आउटवर्ड अकाउंट या परचेज रिटर्न अकाउंट अभी नहीं बनाया हुआ है, तो ये भी बना लोगे, और कितना, दो हज़ार रुपये से, ठीक है। तो बच्चों नरेश अकाउंट डेबिट हुआ है, तो नरेश के अकाउंट में हम डेबिट साइड में जाके लिख देंगे क्या, टू रिटर्न आउटवर्ड टू थाउजेंड, ठीक है। और फिर रिटर्न आउटवर्ड अकाउंट बनाओगे, एक, एक रिटर्न आउटवर्ड अकाउंट बनाओगे, ठीक है। और क्या एंट्री हुई है, Naresh account debit to return outward, मतलब रिटर्न आउटवर्ड क्या हो रहा है, क्रेडिट। तो यहाँ पे क्या लिख दोगे, बाय नरेश, नरेश को हमने रिटर्न आउटवर्ड किया है, ठीक है। आया समझ में? चलिए अब देखें जरा अगले, बस अगले कुछ और ट्रांजैक्शंस बचे हैं। सैलरीज टू कैश, ठीक है। तो सैलरी हमारा खर्चा है, लेकिन अभी हमने उसका भी अकाउंट नहीं बनाया है। कितना हुआ है बच्चों, दस हजार। तो कैश में पहले एंट्री कर लेते हैं। Salary account debit to cash, मतलब कैश क्या हो रहा है, क्रेडिट, तो यहाँ पे क्या एंट्री हो जाएगी, बाय सैलरीज अकाउंट, ठीक है। और सैलरी अकाउंट बनाएंगे एक, तो सैलरी को अकाउंट को हम क्या कर रहे हैं, डेबिट, तो डेबिट साइड में जाके क्या रिकॉर्ड कर देंगे, दस हजार, और यहाँ पे क्या आ जाएगा, टू कैश अकाउंट पर्टिकुलर्स में, ठीक है। हम लोग कैश में सैलरी पे कर रहे हैं। चलो अगली एंट्री, अगली एंट्री क्या है बच्चों, देखें जरा। Bank account debit to interest received, तो बैंक अकाउंट बनाया हुआ है लेकिन इंटरेस्ट रिसीव्ड अकाउंट अभी नहीं बनाया, तो ये भी बनाएंगे, कितना, चार सौ रुपए से, ठीक है। तो हमें इंटरेस्ट मिल रहा है, तो बैंक अकाउंट बच्चों क्या हो रहा है, डेबिट, ठीक है। Bank account debit, debit side में क्या लिख देंगे, चार सौ रुपये, और किसके कारण हो रहा है, क्योंकि हमें इंटरेस्ट मिला है, तो टू इंटरेस्ट रिसीव्ड हो जाएगा, ठीक है। ऐसे इंटरेस्ट रिसीव्ड अकाउंट भी बना लेंगे एक। एंट्री क्या है, bank account debit to interest received, तो टू इंटरेस्ट मतलब क्रेडिट साइड में चार सौ लिखना है, और कहाँ पे पैसा आया है, बैंक में, तो बाय बैंक अकाउंट। तो आप देख रहे हो हर ट्रांजैक्शन का कैसे दो इफेक्ट है, जो हम हमेशा से बात करते हैं डुअल एस्पेक्ट प्रिंसिपल में, कि हर घटना के कम से कम दो इफेक्ट तो होंगे ही होंगे। चलिए लास्ट हमारा ट्रांजैक्शन है, क्या है बच्चों, postage and courier expenses to cash, ठीक है, कितना, हजार रुपए। तो बच्चों कैश अकाउंट बना हुआ है, तो postage and courier expense debit हुआ है, टू कैश, कैश क्या हुआ है, क्रेडिट, तो यहाँ पे क्रेडिट साइड में लिख देंगे क्या, वन थाउजेंड, और यहाँ लिख देंगे क्या, by postage and courier expenses account, ठीक है। और एक अकाउंट भी बना लेंगे पोस्टेज एंड कोरियर का, ठीक है, postage and courier expenses account बना लेंगे। और क्या एंट्री हुई है, postage and courier expense debit, तो डेबिट साइड में हज़ार रुपये रिकॉर्ड कर देंगे और हेडिंग लिख देंगे किसके कारण हुआ है, टू कैश अकाउंट। ठीक है, तो कैश अकाउंट हमारा पर्टिकुलर्स के अंडर हेड आ जाएगा। हुआ क्लियर? तो बच्चों ये हमारी सारी लेजर पोस्टिंग तो हो गई, लेकिन हमें क्वेश्चन में साफ साफ बोला गया है, क्या बोला गया है कि आपको सारे Accounts बैलेंस भी करने हैं। चलिए तो अब ज़रा हम तराजुओं को बैलेंस करना चालू करते हैं एक एक करके। चलो मशीनरी अकाउंट को देखें सबसे पहले। तो मशीनरी अकाउंट का बच्चों डेबिट साइड कितना आ रहा है टोटल चार लाख दस हज़ार का, ठीक है, और क्रेडिट में तो कुछ हुआ ही नहीं है। ठीक है, क्रेडिट हमारा पूरा खाली था, तो यहाँ पे हमारा क्या हो जाएगा, तराजू को बैलेंस करने के लिए चार लाख दस हज़ार हमारा आ जाएगा बाय बैलेंस कैरी डाउन। ठीक है, ये आपका टोटल चार लाख दस हज़ार हो जाएगा और ये चार लाख दस हज़ार का आप फिर नेक्स्ट मंथ में आपका ये ओपनिंग बैलेंस हो जाएगा, इसको आप लिख दोगे टू बैलेंस ब्रॉट डाउन चार लाख दस हज़ार। फिर अगले महीने की एंट्रीज होंगी इसके आगे, फिर उसका क्लोजिंग बैलेंस निकलेगा, फिर उसका नेक्स्ट मंथ में फिर ओपनिंग बैलेंस कैरी फॉरवर्ड होगा। आ, आ रहा है समझ में किस तरीके से होगा? ठीक है, तो अप्रैल मंथ की एंट्री हमने यहाँ क्लोज कर दी और इसका जो क्लोजिंग बैलेंस है वो हम मई फर्स्ट को लेकर आ गए। चलिए अब ऐसे ही फर्नीचर अकाउंट देखो, डेबिट साइड में कितना आ रहा है इसका एक लाख, ठीक है, क्रेडिट साइड में कुछ भी नहीं है, तो ये हमारा बैलेंस निकल जाएगा एक लाख रुपए और ये हमारा टोटल मैच हो जाएगा। और ये बैलेंस को हम अगले महीने की पहली तारीख को लेके जाएंगे टू बैलेंस ब्रॉट डाउन एक लाख रुपए। ठीक है, तो फर्नीचर अकाउंट भी हमारा बैलेंस हो गया। अब कैश अकाउंट देख लो, डेबिट साइड कितना आ रहा है एक लाख सत्तर हज़ार और आपका क्रेडिट साइड कितना आ रहा है, ये कुछ कम आ रहा है, तो हमारा बैलेंस निकल रहा है बच्चों फोर्टीन थाउजेंड। ठीक है, तो आपका आपके पास एक लाख सत्तर हज़ार था, उसमें से आपके कुछ खर्चे हो गए और अब बस आपके पास चौदह हज़ार ही कैश बचा है, तो चौदह हज़ार आपका closing by balance carry down हो जाएगा और ये आपका टोटल मैच हो जाएगा, ये आपका अकाउंट बैलेंस हो जाएगा। और उसके बाद इस बैलेंस को आप अगले महीने की पहली तारीख को ओपनिंग बैलेंस बना के ब्रॉट डाउन कर दोगे। ठीक है, चलो नेक्स्ट देखो, नेक्स्ट कैपिटल अकाउंट मेरा कितना हो रहा है, क्रेडिट साइड देखो छः लाख हो रहा है पूरा और डेबिट साइड कुछ है ही नहीं, तो यहाँ पे मेरा पूरा बैलेंस कैपिटल का आ जाएगा छः लाख। ठीक है, तो टू बैलेंस कैरी डाउन और ये मैं ने, नेक्स्ट मंथ की पहली तारीख को बाय बैलेंस ब्रॉट डाउन करके कर लूँगी। ठीक है, अगर मैं यहाँ पे लिख रही हूँ छः लाख रुपए बैलेंस करने के लिए, तो ये मेरा कौन सा बैलेंस है, क्रेडिट बैलेंस, क्योंकि मेरा क्रेडिट साइड ज़्यादा भारी था, उसको मुझे बराबर करने के लिए यहाँ पे बैलेंस डालना पड़ा, इसलिए इसको हम क्रेडिट बैलेंस बोलते हैं। वहीं पे डेबिट अगर साइड भारी होता तो जो बैलेंस डालते हैं उसको हम डेबिट बैलेंस बोलते हैं। चलिए परचेजेज अकाउंट, तो बच्चों परचेज अकाउंट मेरा 95,000 टोटल आ रहा है, तो मेरा बैलेंस कितना है 95,000 मेरा बैलेंस आ जाएगा, क्योंकि मेरा यहाँ पे क्रेडिट साइड में कुछ भी नहीं आया है, और यहाँ पे मैं लिख दूंगी to balance brought down. Similarly आगे के भी नरेश का अकाउंट, हमारा जो क्रेडिटर था, ठीक है, हमने उससे 40,000 का परचेज किया, हमने उसको 2,000 रुपये का उसका परचेज रिटर्न कर दिया, तो अब हमें उसको कितना देना है 38,000, तो 38,000 मेरा बैलेंस हो जाएगा, ठीक है, और ये मेरा टोटल बराबर हो गया 40,000 40,000 अब, ठीक है, तो ये आपका यहाँ पे फिर आप इसको ब्रॉट डाउन कर दोगे। चलिए सेल्स अकाउंट सिमिलरली बच्चों, सेल्स अकाउंट देखो आपका टोटल कितना आ रहा है 1 लाख आ रहा है, और इसका बैलेंस आपका कितना हो जाएगा, आपका डेबिट कुछ भी नहीं हुआ तो पूरा बैलेंस कैरिड डाउन हो जाएगा, ठीक है, और फिर उसको आप मई फर्स्ट को बाय बैलेंस ब्रॉट डाउन करके 1 लाख लिख दोगे। फिर बैंक अकाउंट बच्चों, तो बैंक आपका डेबिट कितना था 80,400 और आपका क्रेडिट कुछ भी नहीं है, तो आप क्रेडिट साइड में बैलेंस डालोगे उसको बराबर करने के लिए, ठीक है, तो ये आपका अकाउंट टैली हो जाएगा, ठीक है। चलो गर्ग ब्रदर्स, तो गर्ग ब्रदर्स बच्चों हमारा डेटर था, उसको हमने अपना गुड्स सेल किए थे, ठीक है, तो उससे हमको 30,000 रुपये लेने हैं, ठीक है, तो इसका 30,000 रुपये लेफ्ट साइड में डेबिट साइड में 30,000 आ रहा है, राइट में कुछ नहीं, तो इसका क्लोजिंग बैलेंस कितना निकल जाएगा 30,000, ठीक है, तो ये आपका अकाउंट टैली हो गया और उसको आप मई फर्स्ट को ब्रॉट डाउन कर लोगे। चलो रिटर्न आउटवर्ड बच्चों, सिमिलरली रिटर्न आउटवर्ड भी मेरा 2,000 है, तो मेरा इसका बैलेंस कितना आ जाएगा यहाँ पे 2,000, ठीक है, बहुत सिंपल है। सैलरी का भी सेम बच्चों 10,000 रुपये का खर्चा हुआ, तो अब मेरा बैलेंस निकल गया यहाँ पे 10,000 रुपये और ये मैं अगले महीने कैरी फॉरवर्ड कर लिया। सिमिलरली इंटरेस्ट रिसीव भी मेरा 400 रुपये, तो मेरा यहाँ डेबिट साइड में कुछ नहीं है, तो मेरा बैलेंस क्या आ जाएगा 400। यहाँ पे पोस्टेज एंड कोरियर एक्सपेंसेस भी मेरा कितना 1000 रुपये हुआ है और यहाँ पे भी मेरा बैलेंस आ जाएगा 1000 रुपये। समझ में आया? समझ में आया? तो बस इतना सिंपल है, सिर्फ जर्नल एंट्रीज आपको करनी है, उसके बाद आपको पूरा उसको एक एक अकाउंट जो जो बन रहे हैं अकाउंट्स, उसमें जर्नल एंट्री में जिन जिन अकाउंट का आप नाम लिख रहे हो सबके अलग अलग सेपरेट लेजर अकाउंट्स बनेंगे, उसमें वो डेबिट हुआ या क्रेडिट उसके अकॉर्डिंगली उसका इफेक्ट जाएगा, ठीक है, और उसके बाद एंड में जाके आपको बस वो लेजर अकाउंट को टैली करना है। तो आपने बहुत डिटेल में ये वाला इलस्ट्रेशन समझ लिया, ठीक है। अब बस हमारा लास्ट इलस्ट्रेशन बचा हुआ है, इसके बाद हम बाकी के क्वेश्चंस प्रैक्टिकल प्रॉब्लम्स लेजर की सॉल्व करेंगे, डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो चलिए देख लेते हैं इलस्ट्रेशन नंबर 4 क्या बोल रहा है।
Ashim started a business on 1st April 2020 with machinery of 10 lakh, furniture of rupees 2,50,000 and cash rupees 2,50,000। ठीक है, तो उन्होंने क्या बोला कि अशीम ने भैया 1 अप्रैल 2020 को अपना बिजनेस स्टार्ट किया, मशीनरी वो 10 लाख रुपए की लेकर आया, फर्नीचर 2.5 लाख रुपए की लेकर आया और कैश जो है वो 2.5 लाख रुपए का लेकर आया। मतलब ये सारी चीज़ें क्या हो गई हमारी, वो एज कैपिटल इंट्रोड्यूस किया उसने बिजनेस में। अब वो क्या बोल रहा है, prepare the ledger accounts and balance them, और ये सारे हमको ट्रांजैक्शंस दे दिए गए हैं। तो यहाँ पर आपको ये बोल दिया है डायरेक्टली कि भाई सीधे ledger accounts बनाओ और उनको बैलेंस करो। ठीक है, इसका मतलब क्या हुआ, आपको जर्नल एंट्रीज अभी इस क्वेश्चन में आंसर में सोल्यूशन में आपको नहीं करनी है, लेकिन ledger पोस्टिंग के लिए आपको उसके लिए पहले जर्नल एंट्री तो दिमाग में बनानी पड़ेगी। ठीक है, तो हम एक काम करेंगे, हम हर उसकी एक जर्नल एंट्री को डिस्कस करेंगे और उसके बाद हम डायरेक्टली उसके ledger accounts में पोस्ट करेंगे। ठीक है, तो आपको आंसर में जर्नल एंट्रीज को सॉल्व नहीं करना, आपको सीधे सीधे ledger accounts बनाना है और डायरेक्टली उसमें पोस्टिंग करते जाना है। लेकिन आपको सबकॉन्शियसली अपने दिमाग में वो जर्नल एंट्री क्या डेबिट होगा क्या क्रेडिट होगा वो आपको क्लियर होना चाहिए। ठीक है, तो हम उसको आराम से डिस्कस करेंगे, इसलिए बिल्कुल भी टेंशन नहीं लेना। चलो, तो सबसे पहला बच्चों क्या बोल रहा है, Ashim started a business on 1 April 2020 with machinery of 10 lakh, furniture of rupees two lakh fifty and cash two lakh fifty. तो बच्चों चलो इसकी अब जरा एंट्री, हम एक एक एंट्री यहाँ पे ऐसी हर ट्रांजैक्शन की लिखते जाते हैं और उसके बाद उसको पोस्ट करते जाएंगे। चलिए पहली वाली क्या हो जाएगी बच्चों, बहुत सिंपल है, मशीनरी अकाउंट हमारा डेबिट होगा। ठीक है, फिर हमारा क्योंकि असेट आ रहा है, फर्नीचर अकाउंट भी हमारा डेबिट होगा। ठीक है, और कैश भी आ रहा है तो कैश अकाउंट भी हमारा डेबिट होगा। ठीक है, मशीनरी कितने से डेबिट होगा, 10 लाख से। ये सब आपको अपने दिमाग में करना है। ठीक है, ये तो लेकिन हम लोग क्योंकि अभी पहली बार कर रहे हैं इसलिए मैं आपको ये लिख कर बता रही हूं। चलिए ठीक है, तो और क्रेडिट क्या हो जाएगा, to capital account. Machinery account debit 10 lakh, furniture account debit 2.5 lakh, cash account debit 2.5 lakh. कितना हो गया ये टोटल, ये हो गया 15 लाख। क्लियर है इतना? ठीक है, क्लियर है। चलो अब आपको ये एंट्री, पहली इस चीज की एंट्री देख के आपको ये चीज समझ में आ गया कि भाई कितने accounts, कितने ledger accounts खुलने वाले हैं इस एंट्री के थ्रू। 4 ledger अकाउंट, एक मशीनरी ledger अकाउंट खुलेगा, एक फर्नीचर का अकाउंट खुलेगा, एक कैश का खुलेगा और एक कैपिटल का खुलेगा। ठीक है, तो चलो अब जरा हम ये सारे ledger accounts खोल लेते हैं।
तो बच्चों मशीनरी अकाउंट का एक अपने लेजर अकाउंट बना लोगे, ठीक है। ये पूरा फॉर्मेट आपको पता है, हम अकाउंट का डिस्कस कर चुके हैं। ऐसे ही आप एक फर्नीचर अकाउंट भी बना लोगे, ऐसे ही आप कैश अकाउंट भी बना लोगे और ऐसे ही आप एक कैपिटल अकाउंट भी बना लोगे। तो इस एंट्री से आपके चार अकाउंट्स, आप चार डब्बे, चार अकाउंट प्रिपेयर हो जाएंगे। चलो अब जरा एंट्री को दिमाग में रखो, अपने हम दिमाग में रखते हुए अब हमको क्या डेबिट करना है और क्या क्रेडिट करना है, क्या एंट्री हो गया वो देखते हैं, ठीक है। तो मशीनरी अकाउंट सबसे पहले क्या हो रहा है, डेबिट। तो मशीनरी अकाउंट के हम डेबिट साइड में चले जाएं, ठीक है। कितनी ला रहे हैं मशीनरी, दस लाख रुपए। तो दस लाख रुपए से आप क्या कर दोगे, डेबिट कर दोगे, ठीक है। और किसके कारण क्या लाया जा रहा है एज मशीनरी, कैपिटल को, ठीक है। हम क्रेडिट क्या कर रहे थे, टू कैपिटल अकाउंट, ठीक है। आया समझ में? तो उसको मशीनरी को लाने का रीजन क्या है, कैपिटल, ठीक है। तो कैपिटल अकाउंट के कारण वो दस लाख से डेबिट हो रही है। सिमिलरली बच्चों हमारा फिर क्या हो रहा था, machinery account debit, furniture account debit, है ना। तो फर्नीचर अकाउंट के डेबिट साइड में आ जाओ, कितने से डेबिट हो रहा था, ढाई लाख से। किसके कारण डेबिट हो रहा है, टू कैपिटल अकाउंट। आ रहा है समझ में, आ रहा है? चलो next cash account, cash account भी हमारा डेबिट हुआ, कितने से डेबिट हुआ, आ जाओ डेबिट साइड, ढाई लाख, ठीक है। और क्या लिखा है, टू कैपिटल अकाउंट, किसके कारण हो रहा है, टू कैपिटल अकाउंट के कारण हो रहा है, ठीक है। आया समझ में? चलो तो हमारा मशीनरी अकाउंट डेबिट हो गया, फर्नीचर अकाउंट डेबिट हो गया और हमारा कैश अकाउंट भी डेबिट हो गया। अब बचा है कैपिटल अकाउंट। तो टू कैपिटल अकाउंट हो रहा है बच्चों, मतलब कैपिटल अकाउंट क्या हो रहा है, क्रेडिट। तो क्रेडिट साइड में आ जाओ, ठीक है। अब किन किन कारणों से वो क्रेडिट हो रहा है वो देखो। मशीनरी अकाउंट के कारण हो रहा है दस लाख से, ठीक है। फर्नीचर अकाउंट के कारण हो रहा है ढाई लाख से और कैश के कारण हो रहा है ढाई लाख से। तो आप क्या लिखोगे, बाय मशीनरी अकाउंट दस lakh, by furniture account ढाई लाख, बाय कैश अकाउंट ढाई लाख। आया समझ में? ये आपकी पहली एंट्री हुई है अभी, क्लियर है इतना? ठीक है। तो आपने machinery account, furniture account, cash account, इन सबको डेबिट किया है इतने इतने अमाउंट से, और आपने कारण क्या लिखा है, क्योंकि टू कैपिटल अकाउंट, पर्टिकुलर्स में आप लिखोगे टू कैपिटल अकाउंट। वैसे ही आप कैपिटल अकाउंट क्या हो रहा है, क्रेडिट, तो उसके क्रेडिट साइड में क्या लिखोगे, बाय मशीनरी दस लाख, बाय फर्नीचर ढाई लाख और बाय कैश अकाउंट ढाई लाख। आया समझ में? तो इसलिए कभी भी कंपाउंड एंट्रीज में घबराना नहीं। आपको ये पता है कि जो आप जब आप डेबिट कर रहे हो तो आपका रीजन हमेशा जो क्रेडिट साइड पे जो आप चीज लिख रहे हो उसके कारण हो रहा है। आ रहा है समझ में? चलो बहुत बढ़िया, ये भी आपका हो गया। तो ये आपका पहला जर्नल एंट्री आपकी कवर हो गई। नेक्स्ट देखें, purchased goods for cash from Raman. तो भाई मतलब सिंपल सी एंट्री हुई है इसकी, क्या एंट्री हो रही है, परचेजेस अकाउंट डेबिट, ठीक है, और कैश गया टू कैश अकाउंट, कितना बच्चों? One lakh thirty seven thousand five hundred, ठीक है। ये वाली जर्नल एंट्री होगी इस फर्स्ट ट्रांजैक्शन की। तो अब आपको पता है भाई कैश अकाउंट तो हम बना चुके हैं, तो चलो अब वो उससे हमको राहत मिली, अब उससे हमको रिलीफ मिला। अब हमको बनाना क्या है इसमें? परचेजेज अकाउंट। तो एक परचेज अकाउंट और बना लेंगे, ठीक है बच्चों, एक परचेज अकाउंट आप और बना लो। अब एंट्री क्या हो रही है? Purchase account debit to cash, ठीक है। तो परचेज अकाउंट के डेबिट साइड चले जाओ, ठीक है, और कितना डेबिट हो रहा है? One lakh thirty seven thousand five hundred. किसके कारण हो रहा है? आपका कैश टू कैश अकाउंट, ठीक है, आया समझ में? तो परचेज अकाउंट डेबिट, उतना अमाउंट डेबिट कर दोगे, पर्टिकुलर्स में लिख दोगे आप टू कैश अकाउंट, ठीक है। अब आ जाओ कैश अकाउंट पे आएंगे, अब कैश अकाउंट पे इफेक्ट देंगे इस एंट्री का। तो क्या हो रहा है? Purchase account debit to cash, मतलब क्रेडिट साइड कैश में आ रहा है, तो क्रेडिट साइड में क्या लिख देंगे बच्चों? By purchases account one lakh thirty seven thousand five hundred, ठीक है। तो हमारे परचेजेस में क्या हो जाएगा? टू कैश, और कैश में क्या हो जाएगा? बाय परचेजेस। इतना सिंपल है, ठीक है। चलो नेक्स्ट, अब ये जो मैं एंट्रीज लिख रही हूँ, यही चीज़ें आपको अपने दिमाग में सोच के एग्जाम में डायरेक्टली लेजर में पोस्ट करना है। अगर आप चाहो तो पेंसिल से साइड में वर्किंग नोट जैसा कुछ बना के आप कर सकते हो, ठीक है। लेकिन अगर किसी एंट्री में कंफ्यूजन नहीं है तो ठीक है, आप डायरेक्टली सोच के पोस्ट कर सकते हो। लेकिन जब कंफ्यूजन हो रहा है एंट्री में तो फिर उसको आप ऐसी साइड में लिखकर उसको देख लेना क्या डेबिट हो रहा है क्या क्रेडिट हो रहा है। जो थोड़ी बड़ी एंट्रीज होती हैं उसमें आपको थोड़ी हो सकता है प्रॉब्लम आए रिमेंबर करने में, रिटेन करने में। चलिए नेक्स्ट देखें ज़रा, अगली जर्नल एंट्री बच्चों क्या है हमारी, देखें परचेज गुड्स फ्रॉम नरेश, ठीक है। तो अब बच्चों इसमें भी एंट्री क्या होगी आपकी, डेबिट तो होगा आपका परचेजेस अकाउंट, ठीक है, लेकिन क्रेडिट क्या होगा, आपने पैसा दिया नहीं, आपने सर पे उधारी क्रिएट कर दिया, आपने क्रेडिट में परचेज किया है, क्रेडिट परचेज किया है, तो सर पे बोझ आ गया, तो हमारा नरेश अकाउंट हमारा कौन बन जाएगा, क्रेडिटर। अब बच्चों परचेज अकाउंट बना चुके हो तो चलो भाई इस अकाउंट को बनाने से तो हम अब इस बार बच गए, लेकिन अब हमको नरेश अकाउंट बनाना पड़ेगा जो कि हमारा क्रेडिटर अकाउंट है, ठीक है, वेरी गुड। तो ये नरेश हम बनाएंगे, ये हमारा क्या हो जाएगा बच्चों, क्रेडिटर अकाउंट, ठीक है। अब आपकी एंट्री क्या है जरा देखो, purchase account debit to Naresh, कितना बच्चों, एक लाख रुपए, ठीक है, तो अब परचेज अकाउंट के डेबिट में चलते हैं और आप क्या लिखोगे परचेज अकाउंट के डेबिट में? परचेज अकाउंट के डेबिट साइड में आप 1 लाख डेबिट रिकॉर्ड करोगे और यहाँ पे लिख दोगे टू नरेश। ठीक है, ऐसे ही नरेश क्या हो रहा है, क्रेडिट हो रहा है, purchase account debit to Naresh, तो नरेश के क्रेडिट साइड में क्या कर दोगे, 1 लाख रुपए रिकॉर्ड कर दोगे, लेकिन पर्टिकुलर्स में क्या लिखोगे, बाय परचेजेस अकाउंट। आया समझ में, क्योंकि परचेज होने के कारण ये हमारा क्रेडिटर बन रहा है। हमने नरेश से इतना क्रेडिट परचेज किया, ये ये लेजर अकाउंट हमें दिखा रहा है। आया समझ में? चलो नेक्स्ट देखें अब। नेक्स्ट एंट्री बच्चों क्या है, cash deposited, sold goods to Gupta and company for cash. तो हमने गुप्ता एंड कंपनी को गुड्स बेचे फॉर कैश, मतलब कैश सेल्स हुई। तो बहुत ही सिंपल एंट्री है इसकी। तो बच्चों क्या होगी, cash account debit to sales account, कितना बच्चों, 1,75,000। ठीक है, अब कैश अकाउंट तो भाई हमारा बना हुआ है, अब सेल्स अकाउंट बनाना है, तो चलो सेल्स अकाउंट भी बना लेते हैं और एंट्री को याद रख लो, cash account debit to sales. तो बच्चों कैश अकाउंट के पहले डेबिट साइड आ जाते हैं। ठीक है, कितने से डेबिट हो रहा है कैश अकाउंट, 1,75,000 से, और किसके कारण हो रहा है, सेल्स के कारण, तो टू सेल्स अकाउंट। ठीक है, सिमिलरली अब एक सेल्स अकाउंट बना लेंगे हम। क्या एंट्री थी, cash account debit to sales, मतलब सेल्स के क्रेडिट साइड में आएंगे और 1,75,000 लिखेंगे और यहाँ पे क्या लिखेंगे, बाय कैश, मतलब ये हमारी कैश सेल हो रही है। ठीक है, आया समझ में, क्लियर है इतना? चलो अब नेक्स्ट है हमारा बच्चों कैश डिपॉजिटेड इन बैंक। तो ये तो बहुत ही सिंपल एंट्री है, हमने कैश जाके बैंक में डिपॉजिट कर दिया, मतलब बैंक बैलेंस बढ़ रहा है, तो क्या हो जाएगा, बैंक अकाउंट हमारा क्या हो जाएगा, डेबिट, और कैश हमारा कम हो रहा है क्योंकि हम अपना कैश निकाल के बैंक में डाल रहे हैं। ठीक है, तो कैश हमारा हो जाएगा क्रेडिट, कितना बच्चों, 2 लाख रुपए। अब एक बात बताओ, इसमें आप कैश अकाउंट तो बना चुके हो ऑलरेडी, लेकिन आपको बैंक अकाउंट बनाना पड़ेगा। तो चलो बैंक अकाउंट बना लेते हैं। हमारी एंट्री है bank account debit to cash, तो बैंक अकाउंट का एक लेजर बन जाएगा बच्चों। ठीक है, क्या हो रहा है, बैंक अकाउंट डेबिट हो रहा है, तो डेबिट साइड में क्या लिखोगे, 2 लाख। ठीक है, किसके कारण हो रहा है, कैश के कारण, टू कैश अकाउंट। ठीक है, अब कैश में जाओ, कैश हमारा कम हो रहा है, कैश हमारा क्रेडिट हो रहा है, तो बच्चों cash bank account debit to cash, तो कैश के क्रेडिट में आ जाओ, 2 लाख रिकॉर्ड कर दो। लेकिन किसके कारण हो रहा है? बैंक के कारण, तो बाय बैंक अकाउंट। आया समझ में? चलो बहुत बढ़िया। अब अगली एंट्री देखते हैं, परचेज मशीनरी बाय चेक। तो बच्चों हमने मशीनरी खरीदी और हमने पेमेंट जो है वो चेक से किया, तो असेट आया एक मशीनरी अकाउंट डेबिट, ठीक है, और आपने चेक से पेमेंट किया, तो आप पेमेंट किससे कर रहे हो? आपका बैंक बैलेंस कम हो रहा है, तो आप बैंक को क्या, असेट कम हो रहा है तो बैंक को क्या कर दोगे? क्रेडिट कर दोगे। अमाउंट क्या दिया है बच्चों? अमाउंट दिया है 25,000, ठीक है। तो चलो अब हम चलते हैं मशीनरी अकाउंट। अरे हाँ, हमने तो पहले पहले बनाया था, और बैंक अकाउंट, अरे ये भी तो हमने बनाया है। चलो अब हमें इस वाले एंट्री में कोई भी लेजर अकाउंट नहीं नया बनाना है। तो बच्चों मशीनरी अकाउंट के डेबिट साइड में आ जाते हैं, machinery account debit to bank, तो टू बैंक क्या हो जाएगा हमारा अमाउंट डेबिट साइड में 25,000, ठीक है। सिमिलरली अब बैंक में दूसरा इफेक्ट दे देते हैं, बैंक अकाउंट में। बैंक अकाउंट में क्या हो जाएगा हमारा, क्रेडिट हो रहा है बैंक अकाउंट, तो क्या हो जाएगा? बाय मशीनरी अकाउंट। मशीनरी के कारण हम पैसा दे रहे हैं, हमारा बैंक बैलेंस कम हो रहा है, इसलिए क्या हो जाएगा यहाँ पे बाय मशीनरी अकाउंट 25,000। चलिए ये भी हो गया, ठीक। अब बच्चों नेक्स्ट क्या है, sold goods to Garg brothers. तो हमने सेल तो करी है, लेकिन क्या कैश या चेक मिला है? कुछ नहीं मिला है। गर्ग ब्रदर्स को हमने सेल की, मतलब नाम दे दिया है, मतलब क्या मान लेंगे अब, क्रेडिट सेल हो गई। तो बस सीधे सीधे क्या एंट्री हो जाएगी बच्चों, गर्ग ब्रदर्स से हमें पैसा लेना है, तो ये हमारे क्या हो गए, डेटर हो गए, इन्होंने अभी हमको पैसा दिया नहीं है, तो हमारा असेट बढ़ रहा है, हमारे डेटर्स बढ़ रहे हैं, तो हम क्या कर देंगे, गर्ग ब्रदर्स अकाउंट डेबिट, और हमारा रेवेन्यू बढ़ रहा है तो क्या हो जाएगा, टू सेल्स अकाउंट। ठीक है बच्चों, कितना, 75,000। क्लियर है इतना? चलो अब गर्ग ब्रदर्स का अकाउंट बना लेते हैं जल्दी से, क्योंकि इसमें हमें सेल्स का अकाउंट तो हमने बनाया हुआ है, गर्ग ब्रदर्स का नहीं बनाया हुआ था। तो गर्ग ब्रदर्स हमने एक लेजर अकाउंट क्रिएट कर दिया। एंट्री क्या थी, Garg brothers account debit to sales. तो बच्चों टू सेल्स कितना हो जाएगा, 75,000 डेबिट साइड में गर्ग ब्रदर्स के। और सेल्स अकाउंट में जाते हैं अब, चलो सेल्स अकाउंट में चलते हैं। सेल्स अकाउंट में क्या हो जाएगा बच्चों, Garg brothers debit to sales, मतलब सेल्स क्या हो रही क्रेडिट, तो बाय गर्ग ब्रदर्स आ जाएगा यहाँ पे 75,000। आया समझ में?
चलो, तो आपको ये चीज़ तो समझ में आ गई कि जब गर्ग ब्रदर्स में रिकॉर्ड करेंगे तो डेबिट साइड पे अमाउंट को लिखेंगे और वहाँ लिखेंगे टू सेल्स, और जब सेल्स वाले में इफेक्ट देंगे तो वहाँ पे क्रेडिट साइड में रिकॉर्ड करेंगे 75,000, लेकिन वहाँ लिख देंगे क्या, बाय गर्ग ब्रदर्स। समझ में आ गई ना? चलो अब ये हो गया हमारी ये वाली एंट्री भी खत्म। नेक्स्ट क्या है अब देखो जरा, returned goods to Naresh not being as per specifications. तो बच्चों पाँच हज़ार रुपए के गुड्स हमने क्या किए, हमने रिटर्न किए नरेश को, ठीक है। मतलब एक तरीके से हमने परचेज रिटर्न किया या रिटर्न आउटवर्ड किया। तो इसकी एंट्री क्या होगी बच्चों बताओ? अगर हम परचेज करते हैं तो क्या होता है, purchase account debit to Naresh, लेकिन यहाँ पे हम उसको गुड्स वापस कर रहे हैं तो एंट्री क्या हो जाएगी, उल्टी, ठीक है। तो नरेश हमारा क्रेडिटर था, इतने से अब हमारी उधारी कम हो जाएगी क्योंकि उतने के गुड्स हम उसको अब वापस कर रहे हैं, हमें पसंद नहीं आए, वो स्पेसिफिकेशंस के अकॉर्डिंग नहीं थे। और अब परचेज को आप रिटर्न कर रहे हो तो बच्चों इसलिए जब परचेज करते हो तो क्या करते हो, डेबिट, परचेज को रिटर्न करोगे तो क्या करोगे, क्रेडिट। तो आप कुछ भी लिख सकते हो, टू रिटर्न आउटवर्ड या परचेज रिटर्न भी लिख सकते हो, दोनों one and the same thing है, ठीक है। तो बच्चों नरेश का अकाउंट इस वाली एंट्री में बना हुआ है लेकिन रिटर्न आउटवर्ड नहीं बना हुआ है, ठीक है। तो रिटर्न आउटवर्ड भी हम बना लेते हैं। एक रिटर्न आउटवर्ड का भी बच्चों हमारा अकाउंट बन जाएगा, ठीक है। तो एंट्री क्या हुई है बच्चों, Naresh account debit to return outward. तो मतलब रिटर्न आउटवर्ड के क्रेडिट साइड में हमका, हमें क्या लिखना पड़ेगा, बाय नरेश। आया समझ में? और नरेश अकाउंट को हम क्या कर रहे हैं, डेबिट। तो नरेश अकाउंट के डेबिट साइड में पाँच हज़ार रिकॉर्ड होगा और क्या लिख देंगे हम, टू रिटर्न आउटवर्ड अकाउंट। आया समझ में? चलो बहुत सिंपल सी एंट्री थी ये भी। नेक्स्ट आ जाते हैं हम। नेक्स्ट क्या है बच्चों, paid to Naresh by cheque. कितना दिया बच्चों हमने नरेश को, हमने दे दिया फिफ्टी थाउजेंड पेमेंट उसको कर दिया। तो बच्चों उतने से हमारी अब उधारी कम हो गई, ठीक है। तो हमारा क्रेडिटर कम हो रहा है और क्रेडिटर या लाइबिलिटी कम होती है तो हम क्या करते हैं, उसको डेबिट। तो नरेश अकाउंट डेबिट कर देंगे और उसको पेमेंट कर रहे हैं हम थ्रू चेक। तो मतलब हमारा बैंक अकाउंट कम हो रहा है, असेट कम हो रहा है, तो वो हम क्या कर देंगे, क्रेडिट, ठीक है। कितने से बच्चों, फिफ्टी थाउजेंड। आपकी एंट्री हो जाएगी Naresh account debit to bank, ठीक है। तो चलो अब नरेश अकाउंट के डेबिट साइड में चलते हैं।
ठीक है, तो नरेश अकाउंट के डेबिट साइड में पचास हज़ार रिकॉर्ड करोगे और क्या लिख दोगे, to bank account. Similarly bank account के, बैंक अकाउंट क्या हो रहा है आपका, क्रेडिट हो रहा है, ठीक है, तो बैंक अकाउंट आपका क्रेडिट हो रहा है, कितने से क्रेडिट हो रहा है, पचास हज़ार से, तो क्रेडिट साइड में लिख दोगे पचास हज़ार। किसके कारण हो रहा है, नरेश के कारण, तो आप लिख दोगे बाय नरेश। आया समझ में? चलो कितना सिंपल है, सिर्फ आपको जर्नल एंट्री सही करनी है तो आपका लेजर में हमेशा पोस्टिंग भी सही ही होगी। चलो नेक्स्ट क्या है, Withdrawn from bank for personal use. तो बच्चों पर्सनल यूज, यहाँ पे जैसे ही ये दो शब्द आपको दिख जाएं तो सबसे पहले दिमाग में क्या आना चाहिए, ड्राइंग्स, ड्राइंग्स और ड्राइंग्स। ठीक है, तो बस आपको ये पता है कि भाई जो बैंक से विड्रॉ किया है तो क्या हो रहा है, बैंक बैलेंस कम हो रहा है क्योंकि बैंक से पैसा निकाला। ठीक है, तो क्या हो जाएगा, बैंक बैलेंस कम हो रहा है तो टू बैंक अकाउंट हो जाएगा, लेकिन डेबिट क्या होगा, पर्सनल यूज के लिए निकाला तो ड्राइंग्स जो है मेरा कैपिटल को कम करती हैं, और अगर मेरे कैपिटल कम होता है तो मैं क्या करती हूँ उसको डेबिट। तो आपकी एंट्री हो जाएगी बच्चों drawings account debit to bank. ठीक है, कितना, पच्चीस हज़ार रुपये। आया समझ में? चलो तो अब यहाँ पे जरा लिख लेते हैं, ड्राइंग्स अकाउंट बना लिया एक हमने, ठीक है, बैंक अकाउंट तो हमारा बना ही हुआ है, तो ड्राइंग्स अकाउंट के हम डेबिट साइड में क्या लिख देते हैं, पच्चीस हज़ार रिकॉर्ड कर दिया। किसके कारण हुआ, किससे निकाला हमने, बैंक से निकाला, टू बैंक अकाउंट। ठीक है, अब बैंक अकाउंट में जाते हैं, बैंक बैलेंस कम हुआ हमारा, किसके कारण हुआ बच्चों, बैंक हमारा कम हुआ मतलब क्रेडिट साइड क्रेडिट किया हमने बैंक को तो पच्चीस हज़ार, किसके कारण हुआ, बाय ड्राइंग्स अकाउंट के कारण हुआ। ठीक है, आया समझ में? चलो नेक्स्ट देखो, बस जर्नल एंट्री सही कर लो, बाकी सब सही हो जाएगा आपका। चलिए अब देखिए, receive cheque from Garg brothers and deposited in bank. तो बच्चों गर्ग ब्रदर्स जिनको हमने देखो ऊपर क्रेडिट सेल किया था, उनसे हमें चेक मिला, ठीक है, और उसको हमने बैंक में डिपॉजिट कर दिया। मतलब क्या हुआ, बैंक बैलेंस बढ़ रहा है एक तरीके से, असेट बढ़ रहा है, बैंक अकाउंट डेबिट हो जाएगा। और क्रेडिट क्या होगा बच्चों, गर्ग ब्रदर्स हमारे डेटर थे, अब उनकी उधारी कम हो रही है, डेटर्स हमारे कम हो रहे हैं, तो डेटर अगर बढ़ते हैं तो डेबिट करते हैं, कम होते हैं तो क्या करते हैं, क्रेडिट। तो टू गर्ग ब्रदर्स अकाउंट, ठीक है, कितना बच्चों हमारा ये है फिफ्टी थाउजेंड, ठीक है।
हाँ फिफ्टी थाउजेंड। ठीक है बच्चों, तो बैंक अकाउंट के डेबिट साइड में कर लेते हैं, गर्ग ब्रदर्स अकाउंट भी बना हुआ है हमारा, तो चलो पहले बैंक में एंट्री कर लेते हैं। तो बच्चों क्या हो रहा है, बैंक अकाउंट डेबिट हो रहा है, तो डेबिट साइड में लिख दो पचास हज़ार। किसके कारण हो रहा है, हमें गर्ग ब्रदर्स से पैसा मिल रहा है, टू गर्ग ब्रदर्स। ठीक है, अब ऐसे ही गर्ग ब्रदर्स के अकाउंट में चले जाओ। ठीक है, गर्ग ब्रदर्स क्या हो रहे हैं, क्रेडिट, तो क्रेडिट साइड में क्या लिख दोगे आप, पचास हज़ार, मतलब सेवेंटी फाइव थाउजेंड की हमने उनको सेल्स की थी और पचास हज़ार रुपये उन्होंने उसमें से हमें चुका दिए। ठीक है, तो इसलिए हमने बाय बैंक अकाउंट, उन्होंने बैंक में हमें चेक दिया। चलिए हो गया क्लियर इतना। चलो नेक्स्ट देखें अब ज़रा। अगला है बच्चों, paid salaries to staff for the month of April twenty five thousand. तो हमने सैलरीज पे करी तो हमारा खर्चा डेबिट होगा बच्चों, सैलरीज अकाउंट डेबिट। ठीक है, और कुछ नहीं लिखा है तो मान के चलते हैं कि कैश में दी, टू कैश अकाउंट कितना बच्चों, पच्चीस हज़ार रुपये। तो अब सैलरी अकाउंट नहीं बना है, कैश अकाउंट तो बना हुआ है, है ना, तो सैलरी अकाउंट भी बना लेते हैं, सैलरी अकाउंट और बना लेते हैं। तो सैलरीज अकाउंट एक बना लिया। क्या हो रहा है बच्चों, सैलरी अकाउंट डेबिट हो रहा है तो डेबिट साइड कर दो पच्चीस हज़ार। किसके कारण, कैश में पेमेंट हो रहा है तो टू कैश अकाउंट हो जाएगा। ठीक है, सिमिलरली अब कैश में देखो, अब कैश अकाउंट में बच्चों क्या हो जाएगा मेरा, बाय सैलरीज, क्योंकि कैश मेरा जा रहा है, क्रेडिट हो रहा है, तो बाय सैलरीज अकाउंट कितना बच्चों, ट्वेंटी फाइव थाउजेंड। क्लियर है इतना? चलो नेक्स्ट, नेक्स्ट देखें अब, bank advices cheque of Garg brothers returned unpaid. अब बच्चों हमारे साथ एक छोटा सा धोखा हो गया, क्या कि जो हमें गर्ग ब्रदर्स ने बैंक में हमें चेक दिया था, जो हमने बैंक में डिपॉजिट कर दिया, वो हमें वापस बैंक ने रिटर्न कर दिया। ठीक है, वो रिटर्न कर दिया किसी भी कारण से, शायद उनका चेक बाउंस हो गया या जो भी डिसऑनर हो गया। ठीक है, तो अब अगर आपको एक बात बताओ, जब आपको गर्ग ब्रदर्स से पैसा मिल रहा था तब आप क्या एंट्री कर रहे थे, बैंक अकाउंट डेबिट, बैंक में पैसा आ रहा था टू गर्ग ब्रदर्स। अब बैंक ने मना कर दिया कि वो चेक उनको रिटर्न कर दिया कि आपको ये पे नहीं कर पा रहे हैं, चेक बाउंस हो गया, डिसऑनर हो गया। तो बच्चों ये एंट्री क्या हो जाएगी, ये उल्टी एंट्री हो जाएगी, क्योंकि आपकी, आपको पैसा मिला ही नहीं है ना, तो आपने गलत तरीके से डेबिट कर दिया और गलत क्रेडिट कर दिया, तो वापस इनके बैलेंस को उनके पुराने बैलेंस पे लाना पड़ेगा हमको, है ना। तो क्या कर देंगे इसको, गर्ग ब्रदर्स को वापस से डेबिट करेंगे बच्चों और टू हो जाएगा बैंक अकाउंट। कितना अमाउंट का मिला था बच्चों हमें चेक? हमें मिला था फिफ्टी थाउजेंड का चेक। तो वापस से बच्चों गर्ग ब्रदर्स डेबिट हो जाएंगे पचास हज़ार से और वापस से बैंक अकाउंट जो हमने गलत डेबिट कर दिया, गलत गलती से बढ़ा दिया हमने अपना बैंक अकाउंट, लेकिन वो हमें तो पैसा मिला ही नहीं है ना, तो इसलिए रिवर्स एंट्री मारनी पड़ेगी। तो टू बैंक अकाउंट पचास हज़ार। तो बस अब यही एंट्री जाके इन दोनों अकाउंट्स में कर लो। गर्ग ब्रदर्स में जाओ, ठीक है, गर्ग ब्रदर क्या हो रहा है वापस डेबिट, किसके कारण? टू बैंक अकाउंट। और बैंक अकाउंट क्या हो रहा है हमारा वापस से क्रेडिट, किसके कारण? गर्ग ब्रदर्स के कारण। तो बाय गर्ग ब्रदर्स फिफ्टी थाउजेंड। आया समझ में इतना? ठीक है, चलो अब नेक्स्ट एंट्री देख लेते हैं। नेक्स्ट एंट्री क्या है? रिसीव्ड बैंक इंटरेस्ट। इसकी एंट्री हमारी क्या हो जाएगी? बैंक में हमारा बैलेंस बढ़ जाएगा तो बैंक अकाउंट डेबिट, और क्या हो रहा है बच्चों, हमें क्या मिल रहा है? इंटरेस्ट, ठीक है, टू इंटरेस्ट रिसीव्ड, ठीक है, इनकम हो रही है हमारी कितनी बच्चों? हजार रुपए। तो अब देखो बैंक अकाउंट तो बना हुआ है, एक इंटरेस्ट का भी अकाउंट बना लेते हैं, हमारा जो इंटरेस्ट हमें मिल रहा है। तो बच्चों एक आपका बन जाएगा इंटरेस्ट रिसीव्ड अकाउंट, ठीक है। एंट्री क्या हो रही है? Bank account debit to interest received, मतलब इंटरेस्ट रिसीव्ड क्या हो रहा है? क्रेडिट। तो क्रेडिट साइड में क्या लिख दोगे आप? वन थाउजेंड, और किसके कारण? बाय बैंक अकाउंट, ठीक है। सिमिलरली बैंक अकाउंट क्या हो रहा है आपका? बैंक अकाउंट डेबिट हो रहा है, बैंक बैलेंस बढ़ रहा है, ठीक है, एक हज़ार से डेबिट हो रहा है, किसके कारण हो रहा है? इंटरेस्ट मिला उसके कारण, तो to interest received account. Clear है इतना? चलिए अब देखें ज़रा next, purchase stationery for cash. तो बच्चों हम लोगों ने स्टेशनरी खरीदी और कैश में पेमेंट किया, ठीक है। तो बहुत सिंपल सी एंट्री है, खर्चा डेबिट हो जाएगा, stationery account debit to cash account, कितना बच्चों? पच्चीस सौ, ठीक है। तो ज़रा अकाउंट बना लो अब इसका भी, कैश का तो बना हुआ है, एक स्टेशनरी का बन जाएगा, ठीक है। तो स्टेशनरी अकाउंट का बना लिया, कितना बच्चों डेबिट हो रहा है स्टेशनरी अकाउंट कितने से? ट्वेंटी फाइव हंड्रेड से। उसका पेमेंट किस में कर रहे हैं हम? कैश में, टू कैश अकाउंट, ठीक है। ऐसे अब कैश में जाओ, कैश में इफेक्ट दो, क्या हो जाएगा?
कैश में हमारा जा रहा है कितना, 2500 क्रेडिट हो रहा है 2500 से, किसके कारण, स्टेशनरी के कारण, ठीक है, तो बाय स्टेशनरी अकाउंट, ठीक है, क्लियर है इतना। लास्ट एंट्री है बच्चों, rebate allowed to Garg brothers for defects in goods supplied to them, ठीक है। अब क्या बोल रहे हैं कि हमने जो गर्ग ब्रदर्स को गुड्स बेचे थे, ठीक है, उनको हमने रिबेट अलाउ किया, क्योंकि कुछ ना कुछ हमने थोड़े डिफेक्टिव गुड्स दिए थे, तो इसलिए हमें उनको रिबेट देना पड़ा। तो हमारा क्या हो रहा है बच्चों, हमें उतना पैसा उनको रिफंड देना पड़ा, ठीक है। तो हमारा ये एक तरीके से क्या हो रहा है, नुकसान, ठीक है। तो रिबेट अलाउड अकाउंट डेबिट, ठीक है, ये हमारा नुकसान हो रहा है तो ये डेबिट हो जाएगा, ठीक है। और क्रेडिट क्या होगा बच्चों, अब हम क्या कर रहे हैं, उतने से गर्ग ब्रदर्स की उधारी को कम कर रहे हैं, ठीक है, कि हम भाई ठीक है, आप, आपको हमने इतने में गुड्स बेचे थे, उसमें से इतना डिफेक्टिव है तो चलो आप इतने मत दो, आप इससे थोड़े कम दे दो, ठीक है। तो उनकी उधारी को कम कर रहे हैं, तो हमारे डेटर्स कम हो रहे हैं, तो इसलिए हम क्या कर रहे हैं, टू गर्ग ब्रदर्स को हम कर रहे हैं बच्चों, डेटर्स कम होने के कारण हमारे डेटर को कम कर रहे हैं, इसलिए हम कर रहे हैं क्रेडिट, ठीक है। तो बच्चों इसमें हमारा गर्ग ब्रदर्स का तो बना हुआ है, बस रिबेट अलाउड अकाउंट और बनाना है, ठीक है। तो रिबेट अलाउड अकाउंट बच्चों एक और बना लिया हमने, ठीक है। क्या कर रहे हैं हम, रिबेट अलाउड अकाउंट को डेबिट कर रहे हैं, और उसका दूसरा इफेक्ट किस में आ रहा है, गर्ग ब्रदर्स में, टू गर्ग ब्रदर्स आ जाएगा। अब गर्ग ब्रदर्स के लेजर अकाउंट में चलते हैं, ठीक है। तो बच्चों हमने 75,000 की उनको सेल की, ठीक है। अब हम उसमें से 1500 रुपये उनका कम कर रहे हैं। गर्ग ब्रदर्स को हमने क्रेडिट किया तो क्रेडिट साइड पे 1500 लिख दोगे, और वो 1500 क्रेडिट क्यों कर रहे हैं हम, क्योंकि उनको हम रिबेट अलाउ कर रहे हैं, तो बाय रिबेट अलाउड अकाउंट हो जाएगा। आया समझ में आपको? तो बच्चों ये हमने सारी जर्नल एंट्रीज भी डिस्कस कर ली और सबकी लेजर अकाउंट में पोस्टिंग भी कर दी, लेकिन अभी हमको उनको बैलेंस भी करना है, ठीक है। तो बैलेंस कर लेते हैं, आओ चलो चलो सबसे पहले मशीनरी अकाउंट बच्चों, डेबिट साइड कितना आ रहा है टोटल, 10,25,000, क्रेडिट साइड मेरा कुछ भी नहीं है, तो मेरा बच्चों क्रेडिट साइड का बैलेंस कितना आ जाएगा उसको तराजू को बराबर करने के लिए 10,25,000 बाय बैलेंस कैरीड डाउन, ठीक है। और नेक्स्ट मंथ में हम इसको टू बैलेंस ब्रॉट डाउन, इस बैलेंस को अगले मंथ में कैरी फॉरवर्ड कर देंगे। चलिए फर्नीचर अकाउंट बच्चों, डेबिट साइड देखो 2.5 लाख टोटल आ रहा है, क्रेडिट साइड कुछ भी नहीं आ रहा है, तो फिर हमको पूरा बैलेंस डालना पड़ेगा 2.5 लाख का एक, उसको बराबर करने के लिए, तो बाय बैलेंस कैरी डाउन। अब ये हमारा अकाउंट हो गया बैलेंस, ठीक है। और अब बैलेंस अगले महीने कैरी कैरी फॉरवर्ड कर दोगे। अब कैश अकाउंट देखो बच्चों, तो कैश अकाउंट में डेबिट साइड कितना आ रहा है, 4,25,000, मतलब इतना कैश हमारे पास है था, उसमें से हमने इतना खर्च कर दिया, ठीक है। तो अब इसको हमें बराबर करना है, तो four lakh twenty five thousand minus one lakh thirty seven five hundred minus दो लाख माइनस पच्चीस हज़ार माइनस पच्चीस सौ करते हैं, तो हमारा बच्चों बैलेंस निकल के आ जाएगा सिक्सटी थाउजेंड। ठीक है, तो आपका क्लोजिंग बैलेंस मतलब इतना कैश अब आपके पास साठ हज़ार बचा है। आपके पास था चार लाख पच्चीस हज़ार टोटल, अब सारे खर्चे होने के बाद अब आपके पास सिर्फ साठ हज़ार रुपये बचे हैं और उसको आप नेक्स्ट मंथ ब्रॉट डाउन कर दोगे। ठीक है, चलो ऐसे कैपिटल अकाउंट देखो। कैपिटल अकाउंट बच्चों आपका क्रेडिट साइड देखो कितना टोटल आ रहा है, फिफ्टीन लाख, और डेबिट साइड कुछ भी नहीं है, कोई एंट्री नहीं है, तो पूरा बैलेंस हमारा हो जाएगा। ठीक है, पूरा फिफ्टीन लाख, क्लियर है इतना? तो ये आपका कैरी डाउन कर देंगे नेक्स्ट मंथ में हम। चलिए परचेजेज अकाउंट बच्चों, तो परचेज अकाउंट का देखो आपका टोटल डेबिट कितना आ रहा है, two lakh thirty seven five hundred, credit कुछ भी नहीं है। ठीक है, तो आप two lakh thirty seven five hundred को क्रेडिट कर दोगे। ठीक है, और उसका नेक्स्ट बैलेंस कैरी डाउन कर दोगे। Two lakh thirty seven thousand का आप इतना बैलेंस यहाँ पे लिख दोगे। आया समझ में? अब नरेश, नरेश बच्चों हमारा क्रेडिटर था, ठीक है, तो उससे हमने एक लाख का परचेज किया, उसको हमने पाँच हज़ार का रिटर्न किया और पचास हज़ार रुपये हमने उसको पेमेंट कर दिया, तो अब उसका कितना बैलेंस बचा है, फोर्टी फाइव थाउजेंड। ठीक है, तो आप लिख दोगे क्लोजिंग बैलेंस फोर्टी फाइव थाउजेंड और ये आपका अकाउंट बैलेंस हो जाएगा एक लाख और एक लाख, और ये इसका बैलेंस आप नेक्स्ट मंथ में ब्रॉट डाउन कर लोगे। ठीक है, चलो सेल्स अकाउंट का भी देख लो। सेल्स अकाउंट का टोटल कितना आ रहा है बच्चों, क्रेडिट साइड पे टू लाख फिफ्टी थाउजेंड, यहाँ कोई बैलेंस नहीं है तो यहाँ पे आप लिख दोगे to balance carried down. Clear है इतना, आया समझ में? फिर बैंक अकाउंट बच्चों, बैंक अकाउंट का क्या हो रहा है देखो, बैंक अकाउंट का टोटल इतना आ रहा है, डेबिट साइड two lakh fifty one thousand, इनमें से आप ये सारे खर्चे माइनस करोगे जो जो हुए हैं, तो अब आपका क्लोजिंग बैलेंस बच्चों कितना बचा, वन लाख वन थाउजेंड, तो आप लिख दोगे बाय बैलेंस कैरीड डाउन। ठीक है, वन लाख वन थाउजेंड, और इतना बैलेंस आप नेक्स्ट मंथ बैंक में आपका बचा हुआ है वो ब्रॉट डाउन कर लोगे। चलो गर्ग ब्रदर्स बच्चों क्या थे हमारे, डेटर्स थे। ठीक है, तो टोटल कितना, लेफ्ट साइड का टोटल कितना आ रहा है, वन लाख ट्वेंटी फाइव थाउजेंड, तो राइट साइड का आप जब माइनस करोगे उसमें से तो आपका बैलेंस कितना बचेगा बच्चों, बाय बैलेंस seventy three thousand five hundred, तो आपका ये अकाउंट टैली हो जाएगा। कुछ नहीं, बहुत सिंपल है, हम लोग वही तराजू बराबर कर रहे हैं और कुछ नहीं कर रहे हैं कि ताकि आपका ये दोनों टोटल मैच करें, तो जो भी बैलेंसिंग फिगर होता है वो हम डाल देते हैं। ठीक है, वो उसका क्लोजिंग बैलेंस बन जाता है। अब इसको आप नेक्स्ट फॉरवर्ड करोगे नेक्स्ट मंथ में टू बैलेंस ब्रॉट डाउन। चलिए रीबेट अलाउड बच्चों, रीबेट का फिफ्टीन हंड्रेड है, debit right side credit side में कुछ भी नहीं है, तो आप क्या लिख दोगे उसको, by balance carry down fifteen hundred.
सिमिलरली रिटर्न आउटवर्ड का क्रेडिट है फाइव थाउजेंड, तो आप डेबिट साइड में क्या लिख दोगे बच्चों, by balance carried down five thousand. ठीक है, सबको ऐसे ही करना है बैलेंस। ड्रॉइंग्स में आपका पच्चीस हज़ार डेबिट है तो उसका क्रेडिट साइड में क्या लिख दोगे, by balance carried down. Salary account में डेबिट है पच्चीस हज़ार, यहाँ पे भी लिख दोगे बाय बैलेंस कैरीड डाउन। फिर इंटरेस्ट रिसीव्ड बच्चों एक हज़ार रुपये, डेबिट साइड कुछ भी नहीं है तो बराबर करने के लिए एक हज़ार यहाँ डालना पड़ेगा, तो to balance carried down. Stationery account में बच्चों डेबिट साइड है पच्चीस सौ, क्रेडिट में कुछ भी नहीं है तो यहाँ पे बाय बैलेंस कैरीड डाउन। आया समझ में? आया? तो बस ये आपने लेजर भी बना लिए और आपने सबकी बैलेंसिंग भी कर ली, सारे Accounts आपने बैलेंस कर लिए। अब अब हम छोटा सा ओवरव्यू देख लेते हैं क्या कि आप ट्रायल बैलेंस कैसे बनाते हो लेजर Accounts को प्रिपेयर करने के बाद। ठीक है, इसको हम और डिटेल में पढ़ेंगे फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स में, लेकिन अभी बस एक छोटा सा ओवरव्यू ले लो। ठीक है, ये इसमें आपको इतना कुछ इंपॉर्टेंट अभी उतना नहीं समझना, उतना उतना डेप्थ में नहीं जाना है, और बहुत सिंपल है ट्रायल बैलेंस बनाना। ठीक है, तो अभी बस इतना समझ लो कि ये जो लेजर Accounts हमने बनाए इसको हमने क्लोज करने के बाद कैसे उस पर ट्रायल बैलेंस बनाया, बस ये आप देख लो। ठीक है, चलिए तो ट्रायल बैलेंस बना लेते हैं। एक आप ज़रा बेसिक सा फॉर्मेट देख लो इसका, तो आपको समझ में आ जाएगा कि कैसे बनाते हैं। ठीक है, ट्रायल बैलेंस किसका बना रहे हैं बच्चों हम, असीम का, है ना। और इसमें आप ऐसे लिखते हो एज ऑन, इसमें पर्टिकुलर डेट लिखते हो, तो जैसे थर्टीएथ अप्रैल, हमारा जो मंथ एंड हो रहा है वो तीस अप्रैल को हो रहा है, है ना, क्योंकि हम सारे बैलेंसेस को फर्स्ट मई में कैरी कैरी फॉरवर्ड कर रहे थे। ठीक है, तो थर्टीएथ अप्रैल ट्वेंटी ट्वेंटी। ठीक है, तो अब इसका आप ज़रा फॉर्मेट देख लो बेसिक सा कैसे बनेगा। सबसे पहले हम लिख लेते हैं यहाँ पे सीरियल नंबर, ठीक है, फिर आप यहाँ पे लिख लो पर्टिकुलर्स, फिर आ जाएगा हमारा लेजर फोलियो, डेबिट और क्रेडिट।
ठीक है बच्चों, चलो ये आपका फॉर्मेट हो गया, बहुत सिंपल है। Serial number, particulars, ledger folio, debit, credit. ठीक है, अब जरा एक एक देखते जाते हैं, एक एक लेजर अकाउंट और उसको यहाँ पे लिखते जाते हैं। ठीक है, चलो आ जाते हैं सबसे पहले लेजर अकाउंट पे। देखो बच्चों कैसे बनता है ट्रायल बैलेंस। सारे जितने भी लेजर Accounts खुले हैं सबके नाम लिखने हैं। मशीनरी अकाउंट, ठीक है, मशीनरी अकाउंट लिखेंगे। अब उसका बैलेंस बच्चों ये इधर पे लिख रहे हैं हम, इसका बैलेंस क्या आ रहा है बच्चों, डेबिट बैलेंस आ रहा है, क्योंकि हमारा डेबिट साइड ज़्यादा भारी था तो उसको बैलेंस आउट करने के लिए हमको क्रेडिट में लिखना पड़ा। ठीक है, तो अब आपको ये तो कंफ्यूजन नहीं है कि क्या डेबिट बैलेंस है और क्या क्रेडिट बैलेंस है। ठीक है, ये कोई दिक्कत नहीं है ना। चलो तो अब मशीनरी अकाउंट लिखेंगे, इसका डेबिट बैलेंस कितना है बच्चों, दस लाख पच्चीस हज़ार। चलो लिखते जाते हैं फटाफट। ये हो गया बच्चों मशीनरी अकाउंट, ठीक है, कितना, दस लाख पच्चीस हजार। नेक्स्ट, उसके बाद कौन सा अकाउंट है, उसके बाद बच्चों है फर्नीचर अकाउंट। फर्नीचर अकाउंट का डेबिट बैलेंस कितना आ रहा है बच्चों, ढाई लाख रुपए। नेक्स्ट लिख लो फर्नीचर अकाउंट कितना, ढाई लाख। उसके बाद फर्नीचर के बाद बच्चों कौन सा है, कैश। कैश का बच्चों डेबिट बैलेंस कितना आ रहा है, साठ हजार रुपए। ठीक है, तो यहाँ पे लिख दो कैश अकाउंट। बस आपको उठा उठा के फिगर्स यहाँ पे लिखना है कि क्या डेबिट, किसका डेबिट बैलेंस है और किसका क्रेडिट बैलेंस है, दैट्स इट। ठीक है, इसको एक मिनट जरा और इसको हम लिख देते हैं ढाई लाख। ठीक है, चलो कैश अकाउंट भी हो गया हमारा। नेक्स्ट देख लेते हैं अब फोर्थ, कैश अकाउंट के बाद हमारा कौन सा अकाउंट बना है, कैश अकाउंट के बाद बच्चों हमारा बना है कैपिटल अकाउंट। ठीक है, और इसका क्या आ रहा है, क्रेडिट बैलेंस आ रहा है पंद्रह लाख रुपए का, क्योंकि क्रेडिट साइड इज हेवियर। ठीक है, तो आप पंद्रह लाख रुपए लोगे और आप लिखोगे अपने कैपिटल अकाउंट में।
ठीक है, और क्रेडिट साइड में क्या लिख दोगे? 15 लाख। क्लियर है इतना? चलो अब नेक्स्ट देख लेते हैं, फिफ्थ देख लेते हैं क्या बोल रहा है। कैपिटल अकाउंट के बाद हमारा क्या है? कैपिटल अकाउंट के बाद है बच्चों हमारा परचेजेज अकाउंट। ठीक है, तो परचेज अकाउंट का क्या है बच्चों? डेबिट बैलेंस कितना? 2,37,500। हम्म, तो हम यहाँ लिख देंगे 2,37,500। किसका है बच्चों ये? परचेजेस अकाउंट। ठीक है, नेक्स्ट देखते हैं, परचेजेस के बाद हमारा क्या आ रहा है? परचेजेस के बाद हमारा आ रहा है नरेश अकाउंट, है ना। अब नरेश अकाउंट का बच्चों क्या आ रहा है? मेरा क्रेडिट बैलेंस आ रहा है 45,000, इतना और मुझे ड्यू है। ठीक है, कोई डाउट तो नहीं कि क्रेडिट साइड हमारा भारी है, इसलिए जो बैलेंस बच रहा है, बैलेंस यहाँ डाल रहे हैं हम, वो क्रेडिट बैलेंस बोलेंगे। तो नरेश का बच्चों कितना आ जाएगा क्रेडिट साइड पे? 45,000। तो यहाँ पे लिख देंगे हम नरेश अकाउंट, ठीक है, क्रेडिट साइड पे बच्चों कितना? 45,000। आया समझ में? नेक्स्ट देखो अब सेवेंथ, नरेश के बाद कौन सा लेजर अकाउंट है? नरेश के बाद बच्चों सेल्स अकाउंट है। ठीक है, सेल्स का क्या है बच्चों? क्रेडिट बैलेंस है 2.5 लाख रुपए। तो यहाँ लिख देंगे बच्चों क्या? सेल्स अकाउंट, और क्रेडिट बैलेंस कितना है बच्चों इसका? 2.5 लाख। ठीक है, नेक्स्ट आपको समझ में आ रहा है, बस कुछ नहीं करना है, हेड उठाना है, उसका डेबिट बैलेंस है क्रेडिट बैलेंस है, बस वो लिखना है और ये बन जाता है हमारा ट्रायल बैलेंस। इसको हम और डिटेल में पढ़ेंगे अगले चैप्टर में, लेकिन अभी एक ओवरव्यू ले लो। सेल्स अकाउंट हो गया, अब क्या बच रहा है बच्चों? बैंक अकाउंट। तो बैंक अकाउंट का क्या आ रहा है मेरा? डेबिट बैलेंस 1,01,000। चलिए बैंक अकाउंट लिख लेते हैं, बैंक अकाउंट, ठीक है, डेबिट कितना बच्चों? 1,01,000। आया समझ में? चलो नाइन्थ, बैंक अकाउंट के बाद बच्चों क्या है? गर्ग ब्रदर्स। गर्ग ब्रदर्स का क्या आ रहा है? डेबिट बैलेंस 73,500। तो डेबिट साइड में क्या लिख देते हैं? 73,500। किसका बैलेंस है ये? गर्ग ब्रदर्स। ठीक है, ऐसे ही अब जरा टेंथ देख लेते हैं क्या बचा है। गर्ग ब्रदर्स के बाद है बच्चों रिबेट अलाउड अकाउंट। ठीक है, रिबेट अलाउड का क्या है हमारा? रिबेट अलाउड का हमारा डेबिट बैलेंस है 1500 का, तो लिख दो यहाँ पे रिबेट अलाउड अकाउंट कितना बच्चों? 1500। ठीक है, नेक्स्ट क्या है? नेक्स्ट है रिटर्न आउटवर्ड अकाउंट, उसका डेबिट बैलेंस है कितना? 5000। रिटर्न आउटवर्ड अकाउंट, उसका डेबिट बैलेंस कितना है बच्चों? 5000। ठीक है, नेक्स्ट देखते हैं ट्वेल्थ, ड्राइंग्स अकाउंट। ठीक है, ड्राइंग्स अकाउंट का बच्चों डेबिट बैलेंस कितना आ रहा है? 25,000 रुपए। अकाउंट का कितना आ रहा है? 25,000 रुपए। एक मिनट एक मिनट, रिटर्न आउटवर्ड का मेरा आएगा, रिटर्न आउटवर्ड का मेरा क्रेडिट बैलेंस है, सॉरी बच्चों, तो ये मेरा हो जाएगा 5000 क्रेडिट, है ना। इसको हम यहाँ से 5000 ये होगा क्रेडिट। देखो ऐसी सिली मिस्टेक्स होती हैं, तो इसको इसलिए बहुत ध्यान से करना, ठीक है, क्लियर है इतना? चलो नेक्स्ट देखो थर्टींथ वाला, ड्राइंग्स अकाउंट के बाद अब मेरा है सैलरी अकाउंट। सैलरी अकाउंट का भी मेरा क्या है बच्चों? डेबिट भारी है, तो डेबिट बैलेंस हो जाएगा 25,000।
कितना हो जाएगा बच्चों? पच्चीस हजार। ठीक है, नेक्स्ट देखते हैं। सैलरी अकाउंट के बाद क्या है मेरा? इंटरेस्ट रिसीव्ड अकाउंट। ठीक है, तो इसका बच्चों क्या आ रहा है? क्रेडिट बैलेंस आ रहा है वन थाउजेंड। तो इंटरेस्ट रिसीव्ड अकाउंट कितना है बच्चों? One thousand credit balance. Next stationery account, इसका डेबिट बैलेंस है बच्चों पच्चीस सौ रुपये। इसका डेबिट बैलेंस हो गया मेरा पच्चीस सौ रुपये। ठीक है, तो बच्चों ये जो है आपने सारे अकाउंट का क्लोजिंग बैलेंसेस लिख दिए कि किसका किसका हमारा डेबिट बैलेंस है और किसका हमारा क्रेडिट बैलेंस है। ठीक है, अब बस आपको क्या करना है, आपको डेबिट साइड का टोटल लगाना है और आपको क्रेडिट साइड का टोटल लगाना है। ठीक है, तो चलो लगाते हैं ज़रा टोटल हमारा डेबिट साइड का और क्रेडिट साइड का। कितना आ रहा है डेबिट साइड का टोटल? दस लाख पच्चीस हज़ार प्लस ढाई lakh plus sixty thousand plus two lakh thirty seven five hundred plus one lakh one thousand plus seventy three thousand five hundred plus fifteen hundred plus twenty five thousand plus twenty five thousand and plus twenty five hundred. तो कितना हो रहा है बच्चों आपका? एटीन लाख वन थाउजेंड। ठीक है, हमारा ये डेबिट साइड का टोटल आ रहा है कितना? एटीन लाख वन थाउजेंड। अब ज़रा देखो क्रेडिट साइड भी बराबर होना चाहिए, मतलब तभी आपका सारी एंट्रीज और सारा लेजर पोस्टिंग और ट्रायल बैलेंस सब कुछ परफेक्ट बना है। क्रेडिट साइड देख लेते हैं अब क्या बोल रहा है, पंद्रह lakh plus forty five thousand plus two lakh fifty thousand plus five thousand plus one thousand. तो ये आपका वापस हो गया बच्चों कितना? एटीन लाख वन थाउजेंड।
आया समझ में? तो आपका देखो ये पूरा ट्रायल बैलेंस का फॉर्मेट है। तो क्या सारे लेजर Accounts बनाए वो सारे लिख दोगे, किसका डेबिट बैलेंस है किसका क्रेडिट बैलेंस है वो लिख दोगे, और दोनों का टोटल बराबर आना चाहिए, ठीक है, मतलब आपका सब परफेक्ट बना है। तो ये एक आपको ओवरव्यू मिल गया, इसको हम फाइनल Accounts में और डिटेल में पढ़ेंगे, ठीक है। तो बच्चों ये हमारा था इलस्ट्रेशन नंबर 4, ठीक है, जो हमने बहुत डिटेल में डिस्कस किया और सॉल्व भी किया। अब बारी है बाकी के जो हमारे H O T S, M C Qs वगैरह बचे हैं और पूरे प्रैक्टिकल प्रॉब्लम्स बचे हैं इस चैप्टर के, वो हम अगले Video में कवर करेंगे, ठीक है। तो चलिए मिलते हैं अगले Video में, तब तक के लिए गुड बाय।